Hello everyone welcome to our YouTube channel Audioverse ancient godly monarch chapter 2011 to 2020 पश्चिमी दुनिया आ गई है। किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय में भय और आतंक की भावनाएँ वातावरण में व्याप्त थीं। अप्रभावित रहना असंभव था। इन वर्षों के दौरान परम प्राचीन अमर लोकों में हर कोई पश्चिमी दुनिया की इस सेना के बारे में चर्चा कर रहा था। हर जगह पश्चिमी दुनिया की सेना गुजरती थी, वहाँ के लोगों को पहुँचाया जाता था और बौद्ध पथ में शामिल होने का फैसला किया जाता था। उन्हें कोई रोक नहीं सकता था। यह सेना तेज़ी से आकार में बढ़ती गई। किसी को उम्मीद नहीं थी कि पश्चिमी दुनिया वास्तव में ऐसा कर पाएगी। अब यह स्पष्ट था कि वे वास्तव में सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों को एकजुट करना चाहते थे और नौ स्वर्गों के नीचे सर्वोच्च शासन करना चाहते थे। यह अफवाह थी कि साधक भी बौद्ध मंत्रों के प्रभाव का पूरी तरह से विरोध करने में सक्षम नहीं थे। कई काश्तकारों ने बौद्ध धर्म में परिवर्तित होने का फैसला किया और बौद्ध काश्तकारों के रूप में भक्त बन गए। यह कौन सी स्वर्ग को चुनौती देने वाली शक्तिशाली शक्ति थी? यह बिल्कुल अविश्वसनीय था। उन्हें कौन रोक सकता था? और अब पश्चिमी दुनिया की सेना जिस दिशा में जा रही थी, ठीक उनके हेवन वॉल्ट के लिए थी। स्पष्ट रूप से हेवन वॉल्ट पश्चिमी स्वर्ग का अंतिम गंतव्य था। वे स्वर्ग तिजोरी पर नियंत्रण अधिकार प्राप्त करना चाहते थे और दुनिया में हर किसी को जमा करना जारी रखते थे। तब से सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में केवल एक आधिकारिक शक्ति होगी और वह शक्ति पश्चिमी स्वर्ग का बौद्ध संप्रदाय होगी। पश्चिमी विश्व सेना द्वारा उठाए गए हर कदम से दुनिया के लोगों के दिल कांपने लगे। हर कोई समझ गया कि उनके कार्यों का संबंध सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों की भविष्य की स्थिति से होगा। अतीत में बहुत से लोगों ने महसूस किया कि स्वर्ग तिजोरी के जीतने का एक उच्च अवसर था और सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों का भविष्य का सर्वोच्च नेता बन सकता था। लेकिन पश्चिमी दुनिया के भगवान के लौटने के बाद और जैसे ही वह पूर्व की ओर अपनी सेना लेकर आया, दुनिया के लोगों को पता चला कि वे गलत थे। एक देवता को प्रकट हुए अनगिनत वर्ष हो गए हैं। सिर्फ़ उनका प्रकट होना, यहाँ तक कि कोई लड़ाई होने से पहले ही उनके तौर तरीकों ने दुनिया को कंपकंपा दिया है। पश्चिमी दुनिया पहले ही स्वर्ग क्षेत्र में प्रवेश कर चुकी है और असीम शहर से लगभग दस हज़ार मील दूर एक जगह पर आ गई है। वे वर्तमान में बहुत तेज गति से बाउंडलेस सिटी की ओर बढ़ रहे थे। कुछ समय बाद पश्चिमी दुनिया की सेना बाउंडलेस सिटी की सीमाओं पर आ गई और बाउंडलेस सी रीजन में जाने लगी। हेवन वॉल्ट में कई तरह की खबरें प्रसारित की गईं। किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय के सदस्य अत्यंत चिंतित थे। आदित्य ने आखिरकार अपना एकांत छोड़ दिया। अभी सब तैरते हुए महल में जमा थे जहाँ वो ठहरे थे। उनके सारे दोस्त और चाहने वाले आ चुके हैं। जाने पहचाने चेहरों ने उसकी ओर दृढ़ता से देखा। ज़ाहिर है, हर कोई जानता था कि वे किसका सामना करने जा रहे हैं।
पापा माँ आदित्य ने किन युआनफेंग और लोशन कियानक्स्यू को बुलाया। किन युआनफेंग की अभिव्यक्ति शांत थी। लोशन कियानक्स्यू की खूबसूरत आँखें चिंता के संकेत से झिलमिला उठीं। किन केक्सिन उनके पीछे खड़ी थी, लेकिन उसकी निगाहें दृढ़ थीं। आदित्य, पश्चिमी स्वर्ग एक बहुत बड़ा खतरा है। यू चांगकोंग और चेहो भी हम पर हमला करने का मौका ले सकते हैं, लुओशिन चुआन बोला। दानव देवता पर्वत के पाँच राक्षस उसके पास खड़े थे। वर्तमान में उनका प्रभामंडल स्पष्ट रूप से पहले से अधिक असाधारण था। वास्तव में अब दानव देवता पर्वत में केवल पाँच दानव देवता नहीं थे। उनके पीछे अभी भी कई दानव देवता खड़े थे। ये सभी दानव देवता थे जो हाल के वर्षों में उठे थे। फिर हम उन सबसे लड़ेंगे, जुन मेंगचेन की आवाज़ ठंडी थी, जो एक चौंकाने वाली लड़ाई का इरादा दिखा रही थी। चेहो से हारने के बाद वह बंद दरवाजे के एकांत में चला गया और स्पष्ट रूप से इन वर्षों के दौरान उसका एक और परिवर्तन हुआ, जो पहले से कहीं अधिक मज़बूत हो गया था। मैं उन सबको खा जाऊँगा, नन्हा बदमाश धीमी आवाज़ में दहाड़ा। जिस कारण से वह अपने माता पिता से अलग हो गया था, वह ठीक पश्चिमी दुनिया के भगवान बुद्ध संप्रभु के लिए धन्यवाद था। युद्ध क्यूई यू से लड़ाई का इरादा आसमान में उठ गया। बैटल सेंट ट्राइब के सदस्य, जो उसके पीछे खड़े थे, ने भी चौंकाने वाली लड़ाई की मंशा बिखेरी। उनमें से कई पहले से ही देवता थे। बगल में दक्षिणी फीनिक्स मातृसत्ता, डार्कनोथ अमर सम्राट, सदाबहार अमर सम्राट, मातृसत्ता जी, बाइकिंग और अन्य और उनके अधीनस्थ सभी उपस्थित थे। स्वर्ग तिजोरी से देवताओं की सेना पहले से ही अपनी तैयारी कर चुकी है और युद्ध के लिए तैयार थी। आदित्य ने जाने पहचाने चेहरों की तरफ़ देखा। उसके पास यह अनुमान लगाने का कोई तरीका नहीं था कि इस लड़ाई का अंत क्या होगा। यदि वे गिरते हैं तो वह केवल अपना सर्वश्रेष्ठ कर सकते हैं और उनके परिवारों की रक्षा कर सकते हैं। इस लड़ाई में मरने वाले लोग हो सकते हैं, भारी स्वर में बोलते हुए आदित्य ने सभी की ओर देखा। ऐसा नहीं था कि वह मनोबल गिराना चाहते थे, लेकिन ये सच्चाई थी। सबकी आँखें छलक पड़ी। कि यू ने हँसते हुए कहा, हमने इतने सालों तक संत भगवान का अनुसरण किया है, अमर सम्राट के दायरे से लेकर हमारे वर्तमान दायरे तक हमें देवता बनने की महिमा का स्वाद चखने की अनुमति दी है। वर्चस्व की इस जंग में भले ही हमें मरना पड़े, यह इसके लायक है। हमें कोई पछतावा नहीं है। सदर्न फीनिक्स मैट्रियार्क मुस्कुराया। वह भी बेहद शानदार और खूबसूरत थी। उसकी मुस्कान ने उसके सौंदर्य को और तेज कर दिया क्योंकि वह शांति से बोली, आदित्य, हमारे रिश्ते के बारे में और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। हालाँकि दक्षिणी फीनिक्स कबीला मेरा था, यह भी आपका है। यदि मैं छोटा होता और तुम्हारे समान पीढ़ी का होता तो निश्चय तुम्हारा पीछा करूँगा। एक बार आपने दक्षिणी फीनिक्स कबीले के लिए बहुत कुछ छोड़ दिया था। उस स्थिति में दक्षिणी फीनिक्स कबीले को हेवन वॉल्ट के साथ साथ आज हमारे भविष्य के लिए लड़ने दें। याओयू, तुम्हारी सुंदरता असाधारण है। यदि तुम मेरा पीछा करते हो तो मैं निश्चित रूप से तुम्हारे आकर्षण का सामना नहीं कर पाऊँगा। इतना सुनते ही आदित्य खिलखिलाकर हंस पड़ा। दक्षिणी फीनिक्स कबीले के साथ उनके संबंधों को देखते हुए वास्तव में कुछ और कहने की ज़रूरत नहीं थी। अगर मैं युद्ध में मर जाता हूँ, आदित्य, योहुआंग की अच्छी देखभाल करने में मेरी मदद करें, डार्क नॉर्थ अमर सम्राट आदित्य को घूरते हुए बोला। आज तक भी आदित्य ने अभी तक बीमिंग यूहुआन को कोई दर्जा नहीं दिया है।
स्वर्ग की तिजोरी में कौन आदित्य के प्रति अपनी बेटी की भावनाओं के बारे में नहीं जानता था। सही, आदित्य ने ज़ोर से सिर हिलाया। एज्योर मिस्टिक के हम पुराने साथियों के पास वास्तव में सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के वर्चस्व के लिए युद्ध में भाग लेने का मौका है। इसे पहले से ही एक सम्मान माना जा सकता है। सदाबहार अमर सम्राट हसा। मेरा दानव भगवान पर्वत हमारे भविष्य के लिए जुआ करेगा। यदि हम जीत जाते हैं तो हमारा दानव देवता पर्वत अब से सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों का राजघराना बन जाएगा। आदित्य, भले ही हम बूढ़े लोग युद्ध में मर जाएँ, मुझे उम्मीद है कि आप हमारी इच्छा पूरी कर सकते हैं। स्वर्ग को भस्म करने वाला दानव प्रभु हसा। वरिष्ठ, कृपया आराम से आराम करें। अगर मैं सर्वोच्चता का दावा करता हूँ तो मैं निश्चित रूप से यह सुनिश्चित करूँगा कि दानव भगवान पर्वत सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों की शाही शाखाओं में से एक बन जाए, आदित्य ने सिर हिलाया। दैत्य देव पर्वत के विभिन्न दैत्य शासकों की आँखें तेज से चमक उठीं। यदि वे जीत जाते तो वे सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के राजा बन जाते। यह अतीत से पूरी तरह से अलग होगा जहाँ वे उजाड़ क्षेत्र में केवल एक आधिपत्य वाली शक्तियों में से एक थे। अब से सभी पीढ़ियों के लिए दानव भगवान पर्वत शाही शाखाओं में से एक होगा, स्वर्ग तिजोरी के मूल का हिस्सा होगा। उन सभी को आदित्य के चरित्र पर कोई संदेह नहीं था। कितना अच्छा दाव है। आदित्य, हमारा कियानकुन संप्रदाय और नाइन मिस्टिकल हेवनली पैलेस भी दाव लगाने को तैयार हैं। इस युद्ध में अतीत के सभी दुखों को धुल जाने दो। कियानकुन संप्रदाय के नेता बोले, कोई बात नहीं। अगर हम इस लड़ाई को जीत जाते हैं, चाहे आप सभी जीवित रहें या नहीं। यहाँ की सभी शक्तियाँ आपके परिवार और कुल भविष्य में सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों की नई रॉयल्टी का हिस्सा बनेंगे। हम सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों पर एक साथ शासन करेंगे। मुझे सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों पर शासन करने की परवाह नहीं है। मैं केवल इतना चाहता हूँ कि आदित्य गेगे सुरक्षित रहें। अगर आपको कुछ हो जाता है, भले ही हम युद्ध जीत जाएँ, बहुत से लोग अब जीना नहीं चाहेंगे। बाई किंग की खूबसूरत आँखें आदित्य की ओर मुड़ गईं। वह महिमा नहीं चाहती थी, वह चाहती थी कि वह सुरक्षित रहे। मूर्ख लड़की आदित्य ने धीरे से बाई किंग के बालों को सहलाया। इस जीवन में वह बहुत से लोगों के कर्जदार थे। उनकी यह छोटी बहन बाई किंग निस्संदेह उन लोगों में से एक थी जिनके लिए वह सबसे अधिक कर्जदार था। किंगेर, किंगचेंग और ये कियान्यू सभी चुपचाप आदित्य के पास खड़े हो गए, उन्होंने कुछ नहीं कहा। आदित्य नहीं चाहते थे कि वे लड़ाई में शामिल हों, लेकिन वे कैसे भाग नहीं ले सकते थे। सबने पहले ही इस लड़ाई में साथ जीने मरने की कस्में खा ली थीं। परगेटरी और जियालन क्यूयू आदित्य के पीछे खड़े थे, चुपचाप ये सब देख रहे थे। आदित्य ने पीछे मुड़कर देखा। उनके पालक पिता किंचुआन, ये कियान्युन, उनकी बहनें किन याओ, लुओ हुआन और कई अन्य प्रियजन यहाँ मौजूद थे। ये सभी जाने पहचाने चेहरे उसकी ओर देख रहे थे और उनकी आँखों में घबराहट के निशान थे। सभी जानते थे कि आदित्य को लड़ाई में क्या क्या झेलना पड़ा था। इस तथ्य के बावजूद कि वह पहले से ही बहुत शक्तिशाली था, किसी ने यह कहने की हिम्मत नहीं की कि हेवन वॉल्ट निश्चित रूप से अंतिम विजेता होगा। उनके विरोधी बहुत भयानक थे। अतीत में एज्योर मिस्टिक में वह लड़ाई कितनी भयानक थी। हालाँकि आदित्य तब भी बच सके थे। और इस लड़ाई के लिए आदित्य की मौजूदा ताकत को देखते हुए लड़ाई से डरने की क्या जरूरत है।
इस समय बाई वुया बोली। उन्होंने एवरग्रीन इमॉर्टल एम्पायर में उस दयनीय लड़ाई के बारे में सोचा, जब उन्होंने जारी रखा, उस समय एज्योर मिस्टिक में कई युद्ध हुए थे, लेकिन आदित्य ने अंत में वर्चस्व का दावा किया और हेवन एम्पायरियन पैलेस की स्थापना की। दुनिया के लोग वहां जाते और रोजाना उनका सम्मान करते। आज वह हमारा नेतृत्व करेगा और हेवन वॉल्ट में इस लड़ाई के लिए सर्वोच्चता का दावा करेगा। वरिष्ठ भाई बाई सही कह रही है। यह लड़ाई वर्चस्व की है, देखते हैं दुनिया में कौन हमें चुनौती दे सकता है। यहाँ के विशेषज्ञों ने सभी को अपना खून बढ़ता हुआ महसूस किया। घर छोड़ देना आदित्य मुड़ा और हेवन वॉल्ट के बाहर निकलने की ओर बढ़ गया। सभी विशेषज्ञ उसके पीछे हो लिए, उनकी आंखें दृढ़ संकल्प से भरी हुई थीं। कई लोगों की निगाहें आदित्य की इम्पोजिंग बैग पर टिकी रहीं। वे बता सकते थे कि वह वहां मरने के लिए तैयार था, भले ही वह वापस न लौट सके, उसे कोई पछतावा नहीं था। महान नदी की लहरें अंतः समुद्र में बहेंगी। पूरे समय में बहुत सारे पौराणिक पात्र थे। लड़ाई से डरने की क्या जरूरत थी? मौत से डरने की क्या जरूरत थी? बाउंडलेस सिटी के लोग लंबे समय से चले गए हैं। यह अब एक खाली शहर था। वे असीम समुद्र के समुद्र तट पर एकत्र हुए और इसके आसपास मंडराने लगे, पश्चिमी विश्व सेना के आने की प्रतीक्षा करने लगे। उनमें से किसी के मन में भी पश्चिमी विश्व सेना को बाधित करने का विचार नहीं था। उन सभी ने कहानियां सुनी हैं कि कैसे लोग बौद्ध मंत्रों को सुनकर तुरंत परिवर्तित हो जाते थे। हालांकि वे काफी दूर थे, लेकिन असीम सागर क्षेत्र के आसपास के लोग पहले से ही उस विशाल प्राचीन बुद्ध को आगे बढ़ते हुए देख सकते थे। यह बहुत चौंकाने वाला था। वे बुद्ध का सिर नहीं देख सकते थे और केवल उसका शरीर देख सकते थे। बौद्ध मंत्रों की ध्वनियां बहने लगीं। कई विशेषज्ञों ने प्रभावित होने की इच्छा न रखते हुए अपनी छह इंद्रियों को सील कर दिया। लेकिन जहां तक उन कमजोर कृषकों की बात है, वे बहुत पहले ही कहीं दूर जा बसे थे। पीछे रहने की उनकी हिम्मत नहीं हुई। इतने बड़े पैमाने की लड़ाई में आफ्टरशॉक्स की सीमा निश्चित रूप से बहुत बड़ी होगी। अगर वे पीछे रहते तो वे मर सकते थे। यह बहुत खतरनाक था। स्वाभाविक रूप से कुछ ऐसे भी थे जो जाने को तैयार नहीं थे। वे इस ऐतिहासिक युद्ध के साक्षी बनना चाहते थे जो विभिन्न युगों में भी शायद ही कभी हुआ होगा। वास्तव में सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के इतिहास में इस तरह के पैमाने की लड़ाई कभी नहीं हुई थी। हो सकता है उस समय प्राचीन एज्योर मिस्टिक की विश्वंत की लड़ाई तुलनीय थी। और अगर यह लड़ाई सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के भविष्य के शासक का फैसला कर सकती है तो इसका प्रभाव अतीत से दुनिया को खत्म करने वाली लड़ाई को पार कर जाएगा। ऐसी ऐतिहासिक लड़ाई कौन नहीं देखना चाहेगा? जिन विशेषज्ञों में कुछ क्षमताएं थीं, वे सभी छोड़ने के लिए अनिच्छुक थे। हालांकि उनकी जान को खतरा हो सकता है, फिर भी वे इस लड़ाई को देखना चाहते थे। और इस समय बौद्ध मंत्रों की ध्वनियां कम और नीची होती गईं, अब बाहर नहीं सुनाई दे रही थीं। ऐसा लगता था कि बौद्ध साधकों ने जानबूझकर जप करना बंद कर दिया था, लेकिन स्वर्ण पवित्र प्रकाश जरा भी फीका नहीं पड़ा। इसने आकाश को ढक लिया और आगे फैलता रहा। बाउंडलेस सिटी भी तुलना में बहुत छोटा लग रहा था। स्वर्णिम बौद्ध प्रकाश ने आसानी से इसे ढक लिया। अंत में पश्चिमी विश्व सेना ने बाउंडलेस सिटी पर कब्जा कर लिया। पश्चिमी स्वर्ग के बुद्ध जो आगे चल रहे थे, वे भी तट क्षेत्र में पहुंचे। फिर वे रुके और किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय की दिशा में घूरने लगे।
वह स्थान उनकी यहाँ यात्रा का उद्देश्य था। जैसा कि दुनिया के लोगों ने अनुमान लगाया है, पश्चिमी दुनिया पहले हेवन वॉल्ट से आगे निकलना चाहती थी। एक अन्य दिशा में यू चांगकोंग की सेनाएँ भी पहुंची। उन्होंने सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के साथ साथ वहाँ के देवताओं के अतीत की कई प्रमुख शक्तियों का नेतृत्व किया। स्पष्ट रूप से वह यहाँ पश्चिमी दुनिया के साथ सेना में शामिल होने के लिए आया था। यू चांगकोंग की आँखों में एक ठंडी मुस्कान देखी जा सकती थी। आज आखिरकार आ गया है। उन्होंने इस दिन का बहुत लंबे समय से इंतजार किया है। आकाश में प्रकाश की एक चमकीली किरण उतरी, एक भयानक तेज आभा को बाहर निकालते हुए, जो समुद्र क्षेत्र के पानी को विभाजित करने के लिए आकाश के माध्यम से उठी। एक सुनहरी आकृति दिखाई दी। उसने असीम समुद्रों के माध्यम से एक रास्ता बनाया, जो सीधे किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय की ओर जाता था। यह आंकड़ा कोई और नहीं बल्कि चेहो था। वह हवा में खड़ा था और आगे की ओर देखते हुए उसकी टकट की चरम पर भयानक थी। जैसा स्वर्ग तिजोरी में कई लोगों ने अनुमान लगाया है, आज उनके दुश्मन इकट्ठे हो गए हैं। इसके अलावा यह केवल पश्चिमी दुनिया नहीं थी। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों की सबसे शक्तिशाली शक्तियाँ आज यहाँ असीम सागर क्षेत्र में एकत्रित हुई हैं, जो किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय पर आक्रमण करने की तैयारी कर रही हैं। समुद्र में एक रास्ता खुल गया। अभी किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय मूल रूप से पहले से ही असीम समुद्र तट पर सीमाबद्ध है। आदित्य और बाकी किन स्वर्गीय दिव्य संप्रदाय के भीतर खड़े थे और दुश्मन विशेषज्ञों को स्पष्ट रूप से देख सकते थे। पश्चिमी दुनिया, यू चांगकोंग और साथ ही चेहौ के नेतृत्व वाली हेगमोनिक शक्तियाँ। एक शक्तिशाली दबाव बह गया। यहाँ तक कि असीम सागर क्षेत्र की लहरें भी प्रभावित हुईं। यह दबाव बहुत अधिक था। दुश्मनों का ऐसा गठन सही मायने में हर चीज पर हावी हो सकता है। केवल एक बौद्ध किसान को उस क्षेत्र से बाहर निकलते हुए देखना जहाँ पश्चिमी दुनिया का कब्जा है। यह एक बुद्ध भगवान थे। वह नेतृत्व में प्राचीन विशाल बुद्ध के पास खड़ा था और अपनी हथेलियों को एक साथ दबाते हुए किन स्वर्गीय दिव्य संप्रदाय की दिशा में घूर रहा था। सर किन, मुझे विश्वास है कि जब हम पिछली बार मिले थे तब से आप ठीक हैं। हम दोस्त नहीं हैं, इसे बचाओ, आदित्य ने ठंडा जवाब दिया। वास्तव में वह इस पाखंडी पर एक दृष्टि डालने की भी जहमत नहीं उठा सकता था। चूँकि यह मामला है तो मैं झाड़ी के आसपास नहीं मारूँगा, वह बुद्ध भगवान बोले। सर किन, आपने स्वर्ग तिजोरी पर एकाधिकार कर लिया और इसका उपयोग सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र के सभी विशेषज्ञों को धमकाने के लिए किया। कई आधिपत्य वाली शक्तियों को नष्ट कर दिया। दुनिया पर अत्याचारी रूप से हावी हो गए, जो भी आप चाहते हैं। बुद्ध दयालु हैं, हमारे बौद्ध संप्रदाय ने पूर्व की ओर जाने का फैसला किया और आपके द्वारा स्थापित शक्ति द्वारा सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में पोस्ट किए गए इस संकट को हल किया। अगर सर किन के दिल में अभी भी दया है तो आपको वध करने वाले चाकू को त्याग देना चाहिए और बौद्ध धर्म में परिवर्तित हो जाना चाहिए। इस बुद्ध भगवान की आवाज स्वर्ग और पृथ्वी के माध्यम से गूंजती है। सुनहरी रोशनी चमक उठी, अतुलनीय रूप से पवित्र दिखाई दे रही थी। हालाँकि जब हेवन वॉल्ट के लोगों ने इन शब्दों को सुना तो वे शाप देने के अलावा और कुछ नहीं कर सके। आज ही मुझे पता चला कि सबसे बेशर्म लोग पश्चिमी दुनिया से हैं।
वे कितने ऊँचे क्षेत्र में पहुँच गए, यह सोचकर कि वे वास्तव में ऐसे बेशर्म शब्द बोल सकते हैं। लोशन चुआन ठंडेपन से बोला। उन्होंने फिर जारी रखा, पश्चिमी दुनिया पूर्व की ओर जाती है और यहाँ उनके रास्ते में जिन जगहों से आप सभी गुजरे हैं, वहाँ के लोग प्रभावी रूप से आपकी कठपुतलियों में बदल गए हैं। ऐसे तरीकों और यूचांगकों में क्या अंतर है? जो काम तूने किए वे भी दुष्ट ही हैं। वे मूल रूप से पहले से ही यूचांगकों के साथ गठबंधन कर चुके हैं और यह सिर्फ़ एक बार नहीं है। वे बौद्ध साधकों के कपड़े पहनते हैं, लेकिन वास्तव में वे एक दुष्ट संप्रदाय के अलावा और कुछ नहीं हैं। फिर भी वे खुले तौर पर यह कहना चाहते थे कि वे दयालुता के प्रतीक हैं। कितना घृणित स्वर्ग को निगलने वाला शैतान शासक बौद्ध संप्रदाय के व्यवहार को हे दृष्टि से देखता था। इस यात्रा के लिए पश्चिमी दुनिया ने वास्तव में कितने निर्दोष लोगों को बंधक बना लिया है, उनका ब्रेन वॉश कर दिया है। ब्रेन वॉश करने वाले इन लोगों में से कितने वर्तमान में उनकी सेना में हैं, यह अज्ञात था। संसार के लोग मूर्ख हैं, अपनी ही इच्छाओं में फंसे हुए हैं। हमारे बौद्ध संप्रदाय ने उन्हें उनकी इच्छाओं से मुक्त कर दिया क्योंकि हम पूर्व की ओर बढ़ रहे हैं और हमने कभी भी एक भी इंसान या जानवर को नहीं मारा है। ये सभी लोग हमारा अनुसरण करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और उन्होंने अपना विश्वास बौद्ध धर्म में परिवर्तित करने का फैसला किया है। सब कुछ छोड़कर बुद्ध दाव में प्रवेश किया है। इसे इस तरह वर्णित किया जा सकता है, दुनिया के नीचे सभी दिल एकजुट हैं, एक अनूठा चलन है, उस बुद्ध भगवान ने शांति से उत्तर दिया। उनकी त्वचा इतनी मोटी थी कि यह अविश्वसनीय थी। गर्जन छोटा बदमाश एक विशाल जानवर में बदल गया और उसने अपने नुकीले दांत निकाल लिए। वह अपने रास्ते को खत्म करने और इन बेशर्म बौद्ध काश्तकारों को खा जाने के अलावा और कुछ नहीं चाहता था। दुनिया के लोगों का अपहरण, उनकी सोच को नियंत्रित करने के लिए बौद्ध कलाओं का उपयोग करना। क्या यह बौद्ध संप्रदाय की तथाकथित दयालुता है? आदित्य खिलखिलाकर हंस पड़ा। पश्चिमी दुनिया की दयालुता सच्चे बुद्ध दाव की दयालुता के विपरीत दिशा में दौड़ी। बौद्ध कला कभी भी लोगों के दिलों को नियंत्रित करने की कोशिश नहीं करेगी। यह केवल लोगों को जाने देना सिखाएगा। बुरे विचारों वाले लोग अपने बुरे विचारों को दूर करने में सक्षम होंगे, जो अधिकार और शक्ति का लालच करते हैं, वे अपनी इच्छाओं को पूरा करने में सक्षम होंगे। दुनिया में हर कोई बौद्ध धर्म की ओर मुड़ेगा, यह स्वर्ग और पृथ्वी का भव्य दाव है, वह बुद्ध भगवान बोले, जैसे उनके शब्द तार्किक और सही थे। यह शायद बेशर्मी और पाखंड की पराकाष्ठा थी। आदित्य और अन्य लोग सोच रहे थे कि क्या ये बौद्ध साधक वास्तव में अपने कार्यों की प्रकृति से अनभिज्ञ थे या नहीं। लेकिन मैंने सुना है कि पश्चिमी दुनिया की यात्रा के कारण कई परिवार टूट गए, यहाँ तक कि मौतें भी हुई। वे लोग आपके साथ जुड़ने के लिए सब कुछ जाने देते हैं, यह भूल जाते हैं कि वास्तव में वे कौन थे, जिसमें उनके प्रियजन भी शामिल थे। क्या यह पश्चिमी दुनिया का भव्य दाव है? चूँकि वे सब कुछ नीचे रख सकते हैं, इसका मतलब यह था कि उनके हृदय में बुद्ध हैं। यह और कुछ नहीं बल्कि वे अपने वास्तविक स्वरूप में लौटने का प्रबंधन कर रहे हैं। उसमें गलत क्या है? अब उन्हें देखो, वे केवल शांति और शांति के बारे में जानते हैं, वे पहले से कहीं अधिक खुश और सहज हैं।
बुद्ध भगवान शांति से बोले। उसने फिर जारी रखा, संप्रदाय के नेता किंग। हमारे बौद्ध संप्रदाय ने आपके साथ दाव पर चर्चा करने के लिए यहाँ की पूरी यात्रा नहीं की। हेवन वॉल्ट को एक ऐसा हथियार माना जाता है जो सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों के भाग्य को निर्धारित कर सकता है। इस हथियार के लिए हमारी पश्चिमी दुनिया जिम्मेदार होने और इसकी कमान संभालने को तैयार है। अगर संप्रदाय के नेता किन वास्तव में दुनिया की परवाह करते हैं तो हम आशा करते हैं कि आप इसे अस्वीकार नहीं करेंगे और हत्या के अनावश्यक पाप नहीं करेंगे। तुम्हारी माँ का गोज किन स्वर्गीय दैवीय संप्रदाय के कुछ शिष्य यह सुनकर पूरी तरह से क्रोधित हो गए, वे ज़ोर से गाली दिए बिना नहीं रह सके। यह अविश्वसनीय था, वास्तव में इस दुनिया में कोई इतना बेशर्म होगा। हालाँकि यू चांगकोंग दुष्ट था, वह स्पष्ट रूप से दुष्ट है। यह सब जानते थे, झूठे मोर्चे के पीछे नहीं छिपेंगे। लेकिन ये गंजे गधे सही मायने में बेशर्मी की मिसाल थे। दूसरों को नियंत्रित करना और कुछ नहीं, बल्कि उनकी नज़र में नियंत्रित लोगों के लिए उद्धार था। वे स्वर्ग की तिजोरी को जब्त करना चाहते थे और उसका पदभार लेना चाहते थे। गंजे गधों का यह झुंड उनके चेहरे पर सोना लगा होना चाहिए। यहाँ तक कि शक्तिशाली डाव कलाएँ भी उनकी त्वचा की मोटाई को भेदने में सक्षम नहीं होंगी, कई लोगों ने अनजाने में शाप दिया। आदित्य भी अवाक रह गया। यह सुनकर उसके चारों ओर के सभी देवता क्रोधित हो गए। वे स्वर्ग तिजोरी के नियंत्रक थे, लेकिन इन गंजे गधों के पास वास्तव में यह कहने के लिए चेहरा है कि अगर वे दुनिया की परवाह करते हैं तो उन्हें इसे अस्वीकार नहीं करना चाहिए। यह ऐसा था जैसे स्वर्ग की तिजोरी बौद्ध संप्रदाय से संबंधित होनी चाहिए। यदि उन्होंने इस व्यवस्था को अस्वीकार कर दिया तो वे गलत होंगे और वे दुष्ट होंगे। किसी भी मामले में स्वर्ग तिजोरी पर कब्जा करने की उनकी कार्रवाई दुनिया के लिए दयालुता का कार्य थी। यह स्वर्गीय दाव का सर्वोच्च तर्क था। और अगर कोई पूछे, पश्चिमी दुनिया के अलावा क्या कोई अन्य शक्तियाँ हैं जो इतनी शांति और सही तरीके से स्वर्ग की तिजोरी को जब्त करने की बात कर सकती हैं? मैं तुम्हारा सामान जब्त कर लूँगा, लेकिन मैं धर्मी हूँ। यदि आप विरोध करते हैं तो आप दुष्ट हैं। यह एक बात थी अगर पश्चिमी दुनिया यूचांगकोंग की तरह दुष्ट थी। लेकिन सच्चाई यह थी कि उनके बुरे स्वभाव के बावजूद उन्हें अभी भी एक ऐसे चेहरे के पीछे छिपना पड़ा था जहाँ हर कोई उनके असली रंग देख सकता था। यह सचमुच असहनीय था। दुष्ट होना एक बात थी, अपने स्वभाव को ढकने के लिए धार्मिकता का चोला पहनने की कोई आवश्यकता नहीं है। यह कितना बेशर्म हो सकता है। यहाँ तक कि यू चांगकोंग जो किनारे पर खड़ा था, खुद को बुरी तरह से मुस्कराने से नहीं रोक सका। ये गंजे गधे हमेशा की तरह बेशर्म थे। फिर वे हंसे, पश्चिमी दुनिया दुनिया के बारे में सोच रही है। यह बड़ी दयालुता का कार्य है और चीजों की सामान्य प्रवृत्ति को देखते हुए यह कार्रवाई आवश्यक भी है। आदित्य, अगर आपको पता है कि आपके लिए क्या अच्छा है तो आपको अभी सबमिट कर देना चाहिए। बौद्ध संप्रदाय स्वभाव से दयालु है, वे तुम्हारी जान बख्श देंगे।
जैसे ही यू चांगकोंग बोल रहा था, वह भी मुस्करा रहा था। और जहाँ तक चेहो का सवाल है, उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं थे। हालाँकि वह संवेदनशील था और उसकी बुद्धि मनुष्यों से हीन नहीं थी, उसका असली रूप कुछ ऐसा था जो एक दिव्य हथियार से रूपांतरित हो गया था जिसने जन्म लेने के लिए स्वर्ग और पृथ्वी से भाग्य छीन लिया था। उसके पास इतनी जटिल भावनाएँ नहीं होंगी। दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें सुधारा नहीं जा सकता। परोपकारी यू भले ही भटक गया हो, लेकिन उसका हृदय अभी भी बुद्ध की ओर झुका हुआ है। वह दयालुता का एक महान कार्य करते हुए हमारे साथ साथ स्वर्गीय तिजोरी का नियंत्रण लेने को तैयार है। भविष्य में हमारा बौद्ध संप्रदाय परोपकारी यू को अच्छा करने के लिए प्रभावित करने की पूरी कोशिश करेगा, बुद्ध भगवान शांति से बोले। आदित्य ने शुरुआत की। उसके बाद उसने अपना सिर हिलाया, वह वास्तव में अवाक था। इसलिए यू चांगकोंग ने स्वर्ग की तिजोरी को जब्त करने के लिए उनके साथ सेना में शामिल हो गए और इसे दयालुता के कार्य के रूप में व्याख्यायित किया गया। एक दुष्ट खलनायक के पास अच्छा बनने का अवसर था, लेकिन वे जो स्वर्ग तिजोरी के नियंत्रक थे, दुष्ट थे। आदित्य समझ गया कि शब्द बेकार हैं। आप कभी नहीं जान पाएँगे कि आपके विरोधी की सीमाएँ कहाँ हैं। उनकी बेशर्मी की हद प्राचीन काल में भी सचमुच अभूतपूर्व थी। यू चांदकों के चेहरे पर भी एक अजीब सा भाव था। एक फीकी मुस्कान अभी भी देखी जा सकती थी, कुछ बुरी लगती थी। हालाँकि उनका लहजा सम्मानजनक लग रहा था, जब उन्होंने कहा, आदरणीय भिक्षु के शब्दों की अपेक्षा के अनुसार रेवरेंड के शब्द समझ में आते हैं। हमारा बौद्ध संप्रदाय संप्रदाय के नेता किन को अच्छाई की ओर मुड़ने का मौका देने को तैयार है। लेकिन अगर संप्रदाय के नेता किन ने हमें मना कर दिया तो दुनिया के लिए हमारा बौद्ध संप्रदाय केवल आपके खिलाफ कार्रवाई करने का विकल्प चुन सकता है, बुद्ध भगवान बोले। क्या श्रद्धेय हत्या का पाप पैदा करने से नहीं डरते, किसी ने पूछा। यदि हम नर्क में प्रवेश नहीं करेंगे तो कौन करेगा? उस बुद्ध भगवान ने अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया और गंभीरता से कहा। आदित्य ने सिर हिलाया, मैं भी दुनिया के लिए चिंतित हूँ और महान दयालुता करना चाहता हूँ। मुझे दुनिया के महान आदेश को बाधित करने की कोई इच्छा नहीं है। लेकिन मेरी दया का कार्य वह है जो पश्चिमी दुनिया को अस्तित्व में नहीं आने देता। मैं पश्चिमी दुनिया को सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों से हमेशा के लिए गायब कर दूँगा। अपने वाक्य के अंत में आदित्य का स्वर ठंडा हो गया। उनके दृष्टिकोण से पश्चिमी दुनिया की दुष्ट प्रकृति यू चांगकोंग से बिल्कुल भी कम नहीं थी। वे अच्छा करने की बात करते थे, लेकिन उनके कार्य विपरीत थे। उन्होंने दुनिया के लोगों को नियंत्रित किया, उनके विश्वास को बदलने के लिए उनका ब्रेन वॉश किया, उन्हें बुद्ध दाव को छोड़कर सब कुछ छोड़ दिया। यह बड़ी बुराई का सच्चा कार्य था। आदित्य के शब्दों को सुनने के बाद उपस्थित सभी बौद्ध काश्तकारों ने अपनी हथेलियों को आपस में दबा लिया। उस विशाल प्राचीन स्वर्ण बुद्ध ने एक उज्ज्वल प्रकाश बिखेरना शुरू कर दिया, जिसने इस स्थान को घेर लिया। इस क्षण में सभी बौद्ध साधकों की ओर से बौद्ध मंत्रों की ध्वनि सुनाई दी। एक क्षण बाद असीमित बौद्ध प्रकाश तेजोमय ढंग से चमक उठा, जिससे अनंत संख्या में ब्रह्मा चक्र प्रकट हुए। यू चांगकोंग के पास के देवताओं ने अपने मन को स्थिर करने की कोशिश करते हुए अपनी भौहें चढ़ा लीं और अपनी इंद्रियों को सील कर लिया। वे नहीं चाहते थे कि बौद्ध मंत्र उन्हें प्रभावित करें। किन स्वर्गीय दैवीय संप्रदाय के कई लोगों ने तुरंत नियंत्रण खोने का अनुभव किया। जल्द ही ऐसे लोग थे जिन्होंने वास्तव में अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया और मंत्रोच्चारण में शामिल होने लगे।
यह दृश्य देख आदित्य और अन्य लोगों की भौहें तन गईं। पश्चिमी दुनिया के तौर तरीके वाकई रहस्यमयी थे। स्वर्गीय देवता के दायरे से नीचे के लोग मूल रूप से उनके प्रभाव का विरोध करने में असहाय थे। जहां आदित्य दहाड़ता है, उसकी आवाज सभी के मन में जोर से सुनाई देती है, उपस्थित लोगों के दिलों को झकझोरती है, उन्हें जगाती है। उसके बाद उन्होंने आज्ञा दी, हर कोई स्वर्ग की तिजोरी में पीछे हट जाता है। स्वर्गीय देवता क्षेत्र के नीचे के दिव्य संप्रदाय के वे शिष्य पीछे हट गए। यदि वे युद्ध में शामिल होते तो निश्चित रूप से मर जाते और केवल तोप का चारा हो सकते थे। उनके लिए पीछे हटना ही एकमात्र विकल्प था। सभी के हाव भाव बेहद भद्दे थे। हालांकि वे अपने संप्रदाय के नेता के साथ मिलकर लड़ना चाहते थे और इन गंजे गधों को मारना चाहते थे, लेकिन बौद्ध मंत्रों की आवाज वास्तव में शैतान की कानाफूसी से भी अधिक भयानक थी। उनके पास इसके प्रभाव का विरोध करने का कोई तरीका नहीं था। वे केवल गति बढ़ा सकते थे और हेवन वॉल्ट में पीछे हट सकते थे। बस स्वर्ग की तिजोरी की दिशा में बढ़ते हुए आकाश के माध्यम से बिजली का एक सुनहरा बोल्ट निकला। यह कोई और नहीं बल्कि मानव निर्मित हथियार चे हो था। किन युआनफेंग ने ठंडेपन से सांस ली। उसने अपना हाथ बढ़ाया और एक मुक्का मारा। एक पल में छह भयानक भंवरों में छह रास्तों की शक्ति प्रकट हुई। चेहो के अराजकता के ताव प्रकट हुए क्योंकि उन्होंने लाखों दिव्य हथियारों को मूर्त रूप दिया। प्रत्येक एक अलग दांव कला से युक्त था। वह छह रास्तों की शक्ति के खिलाफ आमने सामने भिड़ गया। प्रभाव अंतरिक्ष में कई आंसू पैदा कर रहा था। यहाँ तक कि नीचे का असीम समुद्र भी विभाजित हो गया था क्योंकि जमीन में बड़ी दरारें दिखाई दे रही थीं, जो लगातार बाहर की ओर फैली हुई थीं। इसके अलावा शुरुआती झड़प के बाद दोनों नहीं रुके। छह पथों का बल प्रकाश के छह पुंजों में परिवर्तित हो गया। अराजकता का ताव भी उन्मादी रूप से फैलाया गया था, लेकिन अंत में चे हो ने अपना रास्ता नहीं बनाया। उन दोनों ने केवल लापरवाही से हमला किया, फिर भी उन्होंने जो ताकत दिखाई वह इतनी चौंकाने वाली थी। यदि वे गंभीरता से लड़े तो निस्संदेह वे असीम सागर क्षेत्र को सहजता से नष्ट करने में सक्षम होंगे। किन युआनफेंग चे हो ने दूर से ही प्रभावशाली व्यक्ति को देखा। उन्होंने यह उम्मीद नहीं की थी कि उनके परिवर्तन के बाद और अराजकता के ताव में अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के बाद किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय में वास्तव में दो लोग होंगे जो उनके खिलाफ लड़ने में सक्षम होंगे। यह युग वास्तव में एक विशेष था। शायद उस समय आठ प्राचीन देवताओं के युग के दौरान सत्ता का शिखर मोटे तौर पर इसी स्तर पर होना चाहिए था। हालांकि इस युद्ध में उस गौरवशाली युग का समापन होगा। केवल एक ही व्यक्ति होगा जो इस युग में सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों को जीत और एकजुट कर सकता है। भाई चेहो, इस समय एक व्यक्ति ने पुकारा जिससे चेहो का सिर मुड़ गया। जिस व्यक्ति ने पुकारा वह कोई और नहीं बल्कि यू चांगकोंग था। केवल यह देखने के लिए कि यू चांगकोंग के चेहरे पर एक फीकी मुस्कान थी। वह बोला, भाई चेहो, इतनी जल्दी करने की क्या जरूरत है? पश्चिमी दुनिया के बुद्ध यहीं आए थे। उनकी दयालुता के कार्य पूरे विश्व में फैल गए और वे अपने कष्टों से बहुत से लोगों का उद्धार करना चाहते हैं। बौद्ध संप्रदाय की शक्ति के तहत सभी प्रतिरोध व्यर्थ होंगे और अंततः हार मान लेंगे। हम दोनों को केवल समर्थन के रूप में कार्य करने की आवश्यकता है।
यू चांगकोंग किस तरह का चरित्र था? यह कहना अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं था कि वह शुद्ध बुराई का अवतार है और उसके पास दो देवताओं की शक्ति भी है। उनका खेती का आधार अत्यंत मज़बूत है, फिर भी उनका व्यक्तित्व इतना दुष्ट था। उसका उद्देश्य इतना आसान नहीं था जितना स्वर्ग की तिजोरी को नष्ट करना। वह स्वाभाविक रूप से निर्विवाद रूप से शासन करना चाहता था और सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों का राजा बनना चाहता था। हालाँकि इस बार पश्चिमी दुनिया के कारण हुए हंगामे ने न केवल दुनिया के लोगों को स्तब्ध कर दिया, इससे वह सहम भी गए। यह केवल अकेले बौद्ध सम्राट की शक्ति नहीं थी, यह सभी बौद्ध साधकों की शक्ति थी। एक बार यह एकत्रित शक्ति प्रस्फुटित हो जाए तो यह कितनी प्रबल होगी? यहाँ तक कि अगर विपरीत पक्ष वाला एक प्राचीन देवता था जो वापस आ गया है तो देवता इसके खिलाफ संघर्ष करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं। आखिरकार पश्चिमी स्वर्ग का स्वामी स्वयं भी एक देवता था और वह पहले से कहीं अधिक शक्तिशाली था। इसके अलावा उसे इस समय सभी बौद्ध काश्तकारों का समर्थन प्राप्त था। ऐसी परिस्थितियों में यू चांगकोंग स्वाभाविक रूप से पहले कार्रवाई करने का बीड़ा नहीं उठाएगी। यदि दोनों पक्ष संघर्ष से घायल हो गए तो पश्चिमी स्वर के खिलाफ कौन चुनाव लड़ेगा? ऐसी स्थिति के लिए पश्चिमी स्वर्ग को नेतृत्व करने की अनुमति देना स्वाभाविक रूप से सबसे अच्छा था। यू चांगकॉन के इरादे को तुरंत समझते हुए चेहो की आँखें चमक उठीं। हालाँकि उसके दिल में युद्ध का इरादा बेहद तीव्र था और वह स्वर्ग की तिजोरी में अपना रास्ता मारने के लिए अपने सर्वोच्च दिव्य हथियार रूप में बदलने के अलावा और कुछ नहीं चाहता था, फिर भी वह उस इच्छा को सहन करने में कामयाब रहा। वह प्रकाश की एक सुनहरी किरण में बदल गया और पश्चिमी दुनिया के बुद्धों के लिए युद्ध के मैदान को छोड़कर उड़ गया। बौद्ध मंत्रोच्चारण से हवा भर गई, वह अतुलनीय रूप से विशाल प्राचीन बुद्ध आगे बढ़े। उनके शरीर से अनगिनत बुद्ध आकृतियाँ प्रकट हुईं। ये आंकड़े दुनिया के लोगों से बौद्ध धर्म में विश्वास से प्रकट होने लगते थे। जैसे जैसे मंत्रोच्चारण की आवाज तेज हुई, गड़गड़ाहट की आवाजें सुनाई देने लगीं। उस विशाल बुद्ध की हथेली नीचे दब गई, जिससे तुरंत हर चीज पर छाया पड़ गई। पाँच अंगुलियों वाली हथेली की छाप सीधे नीचे की ओर झुकी हुई थी, यहाँ तक कि आकाश भी पूरी तरह से ढका हुआ प्रतीत हो रहा था, केवल वह हथेली दुनिया में रह गई थी। इसमें आकाश को दबाने की शक्ति थी, इसके दायरे से कुछ भी नहीं निकल सकता था। असीम समुद्र, किन स्वर्गीय दिव्य संप्रदाय दोनों ही पूरी तरह से ढके हुए थे। आदित्य ने सिर झुका लिया। इस समय उन्होंने न केवल अपने शरीर पर दबाव को उबाऊ महसूस किया, बल्कि उन्होंने अपनी आत्मा पर भी दबाव महसूस किया। उनके मन में एक अतुलनीय रूप से विशाल बुद्ध की एक छवि प्रकट हुई। उनकी खुद की आत्मा उसकी तुलना में अतुलनीय रूप से छोटी थी, एक भी वार का सामना करने में असमर्थ थी। बुद्ध को लगा कि वह आसानी से कुछ भी नष्ट कर सकता है। नहीं, बहुत से लोगों ने भय की दहाड़ें निकाली। ये लोग वे भोले भाले तमाशबीन थे जो असीम सागर प्रदेश के तट पर थे। वे विशाल ताड़ के निशान को घूरते रहे और अपनी आत्मा से भारी दबाव महसूस किया। उन्हें लगा कि उनके लिए कयामत आ रही है।
उनके खेती के आधार को देखते हुए उनके लिए इस हड़ताल से बचना मूल रूप से असंभव था। वे निश्चित रूप से मरेंगे। केवल उनके लिए ही नहीं, उन कमजोर कृषकों के लिए इस स्थान में सभी को दफनाया जाएगा। आदित्य की दृष्टि अत्यंत भयानक हो गई। अंतरिक्ष और समय के भयानक तूफान ने सभी को घेर लिया। समय बीतता गया, शव तुरंत अपने मूल स्थान से गायब हो गए और जब वे फिर से प्रकट हुए तो उन मासूम दर्शकों के साथ साथ उनके दोस्तों और प्रियजनों को सीधे स्वर्ग की तिजोरी में लाया गया। तूफान के क्षण में उन्होंने खुद को अंतरिक्ष और समय के विभिन्न बिंदुओं से गुजरते हुए महसूस किया। उन्हें पता नहीं था कि उन्होंने कितनी दूरी तय की। जब वे अपने होश में लौटे तो उन्होंने अपने सामने विशाल हथेली को देखा। हथेली ने एक अतुलनीय विशाल दूरी को कवर किया, अपने क्षेत्र में सब कुछ दफन कर दिया। हूँ। कई लोगों ने अनजाने में सांस रोक ली, ऐसा महसूस करते हुए जैसे कि वे अपनी आंखों के सामने विनाश को देखते हुए अभी अभी नरक के द्वार की यात्रा से लौटे हों। उनके दिल हिंसक रूप से तेज हो गए। वे शुरू में केवल इस लड़ाई को देखना चाहते थे, लेकिन सिर्फ एक हमले ने उन्हें लगभग दफन कर दिया। बहुत धन्यवाद, उनमें से बहुतों ने मुड़कर प्रणाम किया। वे जानते थे कि आदित्य ने ही उनकी जान बचाई थी। जहां तक उन बुद्धों की बात है जिन्होंने कहा कि वे दया के स्थान पर कार्य कर रहे हैं, उन्होंने उनकी बिल्कुल भी परवाह नहीं की। पश्चिमी दुनिया के बुद्धों की दृष्टि में वे चींटियों की तरह छोटे और महत्वहीन थे। पूरी तरह से महत्वहीन प्राणी जिन्हें एक ही थप्पड़ से मार डाला जा सकता है। क्या पश्चिमी दुनिया के बुद्ध वास्तव में अच्छाई के नाम पर काम कर रहे थे? मैं प्रार्थना करूंगा कि स्वर्ग की तिजोरी सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों का अंतिम राजा बन जाए। मैं निश्चित रूप से इसे अपनी निष्ठा दूंगा। कोई बोला, यदि पश्चिमी स्वर्ग या यूचांगकों परम राजा बन जाता है तो निस्संदेह यह हम में से बाकी लोगों के लिए एक आपदा होगी। मुझे यह भी उम्मीद है कि हेवन वॉल्ट परम राजा बनने में सक्षम होगा। इस युद्ध के लिए स्वर्ग की तिजोरी निश्चित रूप से विजेता होनी चाहिए। जिन लोगों को आदित्य ने बचाया, सभी ने उन्हें अपना आशीर्वाद दिया। उन्हें बचाने का आदित्य का तरीका पहले ही उनकी समझ के दायरे को पार कर चुका है और पहले से ही एक देवता के स्तर के असीम रूप से करीब है। यह आश्चर्य की बात नहीं थी कि ऐसे शक्तिशाली अस्तित्वों में स्वर्ग को चुनौती देने वाली कुछ विधियां होंगी। उस एक ताड़ के प्रहार की शक्ति से पूरा किन स्वर्गीय दिव्य संप्रदाय गायब हो गया। असीम समुद्र फिर से प्रकट हुआ, लेकिन यह स्पष्ट रूप से पहले की तुलना में अब और अधिक धंसा हुआ था। समुद्र क्षेत्र रसातल में तब्दील हो गया। आदित्य ने दूसरों को सीधे स्वर्ग की तिजोरी में भेज दिया। तेज गड़गड़ाहट की आवाजें सुनाई दी। हेवन वॉल्ट के अंदर अंतरिक्ष में एक सुनहरी उंगली दिखाई दी। यह उंगली अतुलनीय रूप से विशाल थी, जो दुनिया के सबसे तेज परम परम दिव्य हथियार के समान थी। यह उस भट्ठा में घुस गया जो स्वर्ग की तिजोरी का प्रवेश द्वार था और भट्ठा के बीच की खाई को तेजी से चौड़ा करने के लिए मजबूर किया, जिससे तिजोरी का प्रवेश द्वार खुल गया। एक बार जब आदित्य ने स्वर्ग की तिजोरी पर कब्जा कर लिया तो उसे एक फायदा हुआ कि अगर वह तिजोरी नहीं खोलता तो कोई और प्रवेश नहीं कर सकता था। हालांकि आज चीजें अलग थीं। पश्चिम के देवता वापस आ गए हैं, यूचांगकों के पास दो देवताओं की शक्ति है और चेहो पूरी तरह से बदल गए हैं।
हेवन वॉल्ट का प्रवेश अब उन्हें ब्लॉक नहीं कर सकता था। आदित्य इस बात को लेकर बहुत स्पष्ट थे। आखिरकार हेवन वॉल्ट गॉडकिंगशी की रचना थी। यह देवताओं को अवरुद्ध करने में सक्षम हो सकता है, लेकिन यह निश्चित रूप से देवताओं के खिलाफ हमेशा के लिए टिकने में सक्षम नहीं होगा। पश्चिमी दुनिया की सेना स्वर्ग की तिजोरी के प्रवेश द्वार की ओर बढ़ती हुई आगे बढ़ी। विशाल हाथों की एक जोड़ी वहाँ दिखाई दी, जो प्रवेश द्वार को चौड़ा करने की कोशिश कर रही थी। हालाँकि उसी समय जब उन्होंने स्वर्ग की तिजोरी में प्रवेश किया, स्वर्ग की तिजोरी के भीतर सर्वोच्च तलवार के इरादे का उछाल आया। एक अंतरिक्ष समय का तूफ़ान प्रकट हुआ, अरबों तलवार की क्यूई में परिवर्तित हो गया जो सब कुछ नष्ट कर सकती थी। सावधान एक धीमी आवाज़ निकली। उस अत्यंत विशाल प्राचीन बुद्ध ने स्वर्ग तिजोरी के प्रवेश द्वार को अवरुद्ध करने के लिए अपने शरीर का उपयोग किया। अनगिनत छोटे बुद्ध इससे प्रकट हुए, उनमें से सभी ने एक ताड़ के हमले को नष्ट कर दिया। अरबों ताड़ के निशानों के साथ एक सरणी बनाई, जो स्वर्ग की तिजोरी में फैली हुई थी, जो पश्चिमी विश्व सेना के लिए एक मार्ग खोलने का इरादा रखती थी। विशाल बुद्ध ने पहले प्रवेश द्वार के माध्यम से अपनी हथेली को आगे बढ़ाया और उसके बाद अपने सिर को आगे बढ़ाया, जिससे प्रवेश द्वार चौड़ा हो गया क्योंकि अधिक दरारें दिखाई दी। उस विशाल शरीर ने आखिरकार कदम रखा। बौद्ध मंत्रों की आवाज़ अब स्वर्ग की तिजोरी के भीतर सुनी जा सकती थी, जो एक शक्तिशाली शक्ति में बदल गई। आदित्य और अन्य स्वर्ग तिजोरी की गहराई में पीछे हट गए। वे तारों वाली जगह में खड़े थे, लेकिन उन्होंने देखा कि बुद्ध का सिर ऊंचाई में उस बिंदु तक बढ़ रहा है, जहाँ वह उनके समान स्तर पर था। उनकी आकृतियाँ चमक उठीं और ऊपर की ओर उड़ती रहीं। वह सिर भी इस तरह ऊँचा होता चला गया जैसे वह नौ स्वर्गीय परतों तक पहुँचने का इरादा रखता हो। अंत में विशालकाय प्राचीन बुद्ध की ऊंचाई बढ़ना बंद हो गई। इसके पीछे पश्चिमी दुनिया की सेना अंतः पूरी तरह से प्रवेश कर गई और बुद्ध के चारों ओर खड़ी हो गई। आदित्य और अन्य लोग तारों वाली जगह में खड़े थे। जब उन्होंने विशालकाय बुद्ध को देखा तो उनका दिल कांप उठा। यह बुद्ध आकार में बहुत विशाल थे। यह पश्चिमी दुनिया के सभी बौद्ध काश्तकारों की आस्था से रूपांतरित था। क्या यह बुद्ध पश्चिमी दुनिया के देवता हो सकते हैं? या हो सकता है कि यह सिर्फ़ एक मूर्ति थी जिसे बुद्ध सार्वभौम द्वारा नियंत्रित किया जा रहा था। स्वर्ग तिजोरी के भीतर बुद्ध के विशाल आकार के बावजूद यह पूरे तारों वाले आकाश पर कब्जा करने में असमर्थ था। हेवन वॉल्ट के कल्टीवेटर्स की आँखों के सामने यह बहुत बड़ा दिखाई दिया। किसी भी मामले में यहाँ अंदर लड़ाई लड़ना अधिक सुविधाजनक था, उनके पास बुद्ध के वार से बचने के लिए जगह होगी। यदि यह बाहर होता तो उनके पास बिल्कुल भी जगह नहीं होती और आफ्टर शॉक्स निश्चित रूप से अनगिनत बेगुनाहों की मौत का कारण बनते। बुद्ध के मंत्र हवा के माध्यम से प्रतिध्वनित हुए। बौद्ध काश्तकारों ने एक साथ जप करते हुए अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया। एक पल में उनके विश्वास की शक्ति बुद्ध कलाओं के लिए एक प्रवर्धक के रूप में कार्य करने लगी। आदित्य और अन्य लोगों के मन में बुद्धि की ध्वनियाँ प्रवेश करती रहीं। आदित्य और बाकी लोग अपनी सुनवाई को सील करना चाहते थे, लेकिन उनके पास अभी भी आवाज़ को अपने दिमाग में प्रवेश करने से रोकने का कोई उपाय नहीं था। कुछ ही क्षणों के बाद वास्तव में उन सभी से बौद्ध प्रकाश प्रकट हुआ। इस समय आदित्य को ऐसा लगा जैसे उसके शरीर में किसी बुद्ध का जन्म हो गया हो। अब एक बुद्ध जड़ थी। इस समय सभी के हृदय में बुद्ध थे। बौद्ध कलाएँ असीम हैं, हर कोई बस बुराई के रास्ते से लौटता है। किनारा तुम्हारे ठीक पीछे है।
सभी के मन में एक आवाज गूंज उठी, जैसे किसी महान दाव की आवाज हो। वे लोग जिन्होंने हाल ही में स्वर्गीय देवलोक में प्रवेश किया है, उनके हृदय में कंपन महसूस हुआ। इस समय उनके दिमाग में कई दृश्य कौंध गए। ये दृश्य उनके जन्म से लेकर अब तक के जीवन के दृश्य थे। यह ऐसा था जैसे वे अपने पूरे जीवन को देख रहे हों। दर्द और पीड़ा के क्षण अब और भी स्पष्ट थे, जो उनके दिमाग में अंकित हो गए थे। उसके बाद विश्वास की शक्ति से उत्पन्न एक सर्वोच्च शक्ति उन पर अवतरित हुई, उनके मन से नकारात्मकता की सभी भावनाओं को बाहर निकालकर उनके हृदय को फिर से शांति प्राप्त करने की अनुमति दी। उनसे निकलने वाला बौद्ध प्रकाश और भी अधिक देदीप्यमान हो गया। ऐसा लगा कि वे बौद्ध साधक बनने के कगार पर हैं। कई जिंदगियों की इच्छाएं एक प्रकार के ताव में तब्दील हो जाती हैं। आदित्य की शक्तिशाली इच्छा शक्ति ने उसे मुक्त होने दिया। उसने पश्चिमी विश्व सेना को देखा। ऐसी शक्ति कुछ वैसी ही थी जैसी बौद्ध धर्म की आठ इंद्रियों के कारण उन्होंने उस समय अनुभव की थी। लेकिन आज उसे जो शक्ति महसूस हो रही थी वह और भी अत्याचारी थी। पश्चिमी दुनिया की सेना, सभी के विश्वास से बनी सेना कितनी शक्तिशाली होगी। दाव उनके हृदय में प्रवेश कर गया है, उनकी आत्मा में डूबा हुआ है। उनके सभी कार्य और विचार पहले से ही प्रभावित थे। यह बहुत भयानक था। कोई आश्चर्य नहीं कि पश्चिमी दुनिया समय लेना चाहती थी और लोगों को पीड़ा से उद्धार करने के लिए धीरे धीरे पूर्व की ओर यात्रा करना चाहती थी। बूढ़ा गंजा गधा वास्तव में अब इतना शक्तिशाली है। क्या वह परमताओं को समझने वाला है? यू चांगकोंग हेवन वॉल्ट के अंदर एक अन्य स्थान पर खड़ा था और वह घटनाओं को देख रहा था। आदित्य के चारों ओर के देवताओं को प्रभावित होते देख उनका हृदय चुपचाप कांप उठा। हालांकि उन्हें स्वर्ग की तिजोरी को गिराने की उम्मीद थी, लेकिन वह नहीं चाहते थे कि यह प्रक्रिया इतनी सरल हो। यदि पाश्चात्य जगत आदित्य को प्रत्यक्ष रूप से दबा सकता और उस पर अधिकार कर सकता तो यह उसके लिए कोई हितकर बात नहीं होती। सबसे अच्छा मामला परिदृश्य वह होगा जहां उनमें से दो एक दूसरे से भारी रूप से घायल हो गए हों। नियंत्रित मत हो, आदित्य ने ठंडी दहाड़ मारी। उसकी आवाज सभी के मन में जोर से गूंज रही थी, जिससे प्रभावित लोगों को स्पष्टता का एक अंश वापस मिल गया। उसके बाद उन सभी ने अपने मन में आने वाली उस बौद्ध ध्वनि का विरोध करने की पूरी कोशिश की। हालांकि बौद्ध ध्वनियां अथक थीं। विशाल प्राचीन बुद्ध ने जप करना जारी रखा, जिससे लोगों के दिलों में खुद को अंकित करने वाली बौद्ध दौड़ दिखाई दी। ऐसी बुद्ध कला दुष्ट कला की तुलना में इसमें क्या अंतर है? इस शक्ति को महसूस करते ही आदित्य ठंडेपन से बोले। उसके पास से भारी मात्रा में शैतान निकल सकता था, जो उसके आसपास के लोगों को ढक लेता था, जिससे उन्हें बौद्ध ऊर्जा द्वारा अपनी इच्छाओं के क्षरण का विरोध करने में मदद मिलती थी। इस समय स्वर्ग तिजोरी के बाहर एक काली छाया दिखाई दी। उसके बाद तारों वाली जगह में आसमान अंधेरे में बदल गया। भयानक मौत चीने सब कुछ व्याप्त कर दिया। वह साथी आखिरकार दिखाई दिया है, आदित्य ने चुपचाप सोचा। वास्तव में उस विशाल बुद्ध से निपटना उसके लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होगा। सौभाग्य से अब मदद सामने आ गई है।
काले बादलों के बीच वह पागल बूढ़ा सनकी दिखाई दिया। वह मृत्यु के एक सच्चे देवता के समान था, एक गंभीर रिपर जिसने लोगों के जीवन को नियंत्रित किया। उसकी आँखें अब मैली नहीं थीं, बल्कि अत्यधिक तीक्ष्णता से दमक रही थीं। वह आगे विशाल बुद्ध को स्थिर रूप से देखता रहा। उसकी सूक्ष्म आत्मा तब प्रकट हुई, यह एक गंभीर रिपर के रूप में थी, लंबा, राजसी, प्रभावशाली और पूरी तरह से काले रंग में आच्छादित, मृत्यु क्यूई से भौतिक। उसकी आँखों ने जटिल दौड़ के चक्रों को प्रकट किया। प्रत्येक चक्र इतना जटिल था कि लोग देखते ही देखते अपने जीवन को फिसलते हुए पाएँगे। जब उसने पश्चिमी दुनिया की सेना की ओर अपना रुख किया तो आकाश से उतरी मृत्यु की शक्ति से भरी हुई दिव्य इच्छाएँ। अगले ही पल पश्चिमी दुनिया की सेना के अनगिनत विशेषज्ञों ने अचानक मौत की ची को विकीर्ण करना शुरू कर दिया, क्योंकि उनके पीछे मौत की आत्माएँ पैदा हो रही थीं। इन मृत्यु आत्माओं ने तब उनके जीवन और आत्माओं को निगलना शुरू कर दिया। एक विधर्मी और दुष्ट दाव, एक बुद्ध की आवाज़ निकली। सुनहरी रोशनी ने आकाश को भर दिया, मौत की आत्माओं को बाहर निकालना चाहा। ऊर्जा के दो स्रोत मध्य हवा में टकराने लगे। उसी समय असीम बुद्धि का प्रकाश ग्रिम रीपर पर पड़ा, जो मृत्यु की आत्माओं को बुझाना चाहता था। आप दुनिया के लोगों की इच्छा को अनदेखा करते हुए अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए उनकी आस्था और भाग्य शक्ति का उपयोग करते हैं। सच्चा दुष्ट कौन है? पागल बूढ़े सनकी के हाव भाव बेहद ठंडे हो गए। ये लोग जिनका ब्रेनवाश किया गया था और बौद्ध धर्म में अपना विश्वास परिवर्तित कर लिया था, वे मूल रूप से पहले ही खुद को खो चुके थे, पश्चिमी दुनिया के नासमझ उपकरण बन गए थे। बुद्ध सार्वभौम ने इन लोगों को इकट्ठा किया और एक सेना बनाई। यह तब बड़ी बुराई का एक सच्चा कार्य है। यह बहुत भयानक था। आपका दाव विधर्मी और दुष्ट है, आप विश्वास के बारे में क्या जानेंगे? बौद्ध संप्रदाय दुनिया के लोगों को उनके दुखों से मुक्ति दिलाना चाहता है। एक दिन जब सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र बौद्ध संप्रदाय के तहत एकजुट हो जाएँगे, तब शांति का शासन होगा, सभी के हृदय दया से भर जाएँगे और कोई बुराई नहीं होगी। बुद्ध की आवाज़ ज़ोर से गूंज उठी। पश्चिमी विश्व सेना के सैनिकों ने अपने मंत्रोच्चारण के साथ मृत्यु क्यूई को बाहर निकालना, मृत्यु की आत्माओं को नष्ट करना जारी रखा। बौद्ध प्रकाश सब कुछ प्रकाशित करता है। विशाल प्राचीन बुद्ध के अधीन सब कुछ इतना छोटा और अप्रासंगिक लग रहा था। ऐसा लगता है कि वह बूढ़ा आदमी उस विशाल बुद्ध के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करने में सक्षम नहीं होगा, आदित्य ने चुपचाप सोचा। ब्रह्मांड क्षेत्र के गॉडकिंग ने विशाल बुद्ध प्रतिमा बनाने के लिए अपनी आस्था को प्रवाहित करते हुए बंधकों के रूप में इतने लोगों की जान ले ली। यदि एक प्राचीन देवता को वापस लौटना होता तो वे भी बुद्ध सम्राट के समकक्ष नहीं हो सकते थे। पागल बूढ़ा सन की मज़बूत हो सकता है, लेकिन वह अधिक से अधिक बुद्ध सम्राट के बराबर होगा। यह इस तथ्य से सिद्ध हुआ कि वह उस समय प्राचीन एज्योर मिस्टिक की रक्षा करने में विफल रहे। किसी भी तरह से वह बुद्ध सम्राट से अधिक शक्तिशाली नहीं होगा। और अब न केवल बुद्ध सम्राट वापस आ गए हैं, वे पश्चिमी विश्व सेना के विश्वास के माध्यम से खुद को बढ़ा सकते हैं, वह वास्तव में कितना भयानक था। बूढ़ा सन की आगे देखता रहा, पश्चिमी सेना में लोगों की संख्या ने उसकी दृष्टि भर दी और एक नज़र उन सभी को देखने में सक्षम नहीं थी। हवा में वह विशाल प्राचीन बुद्ध प्रतिमा एक अजय अस्तित्व प्रतीत हो रही थी। वह गंजा गधा वास्तव में पहले की तुलना में बहुत मज़बूत था।
आदित्य का फिगर चमक गया। जैसे ही समय उल्टा होने लगा, उसकी नज़र आसपास के स्थान पर पड़ी। वह पश्चिमी सेना को एक स्पेस टाइम में टेलीपोर्ट करना चाहता था जहाँ उसका नियंत्रण हो। हालाँकि हवा में अंथीन बौद्ध मंत्रों ने उनके ताव में बाधा डाली, उनके पास इसे क्रियान्वित करने का कोई तरीका नहीं था। जब बौद्ध मंत्रों की तरह एक दाव कला की शक्ति एक निश्चित स्तर तक पहुँच जाती है तो अन्य सभी दाव कलाएँ निष्प्रभावी हो जाती हैं। झा बुद्ध दाव की सच्ची वाणी जैसी ध्वनि आदित्य के हृदय में उग गई। यह स्वर्गीय शक्ति की तरह महसूस हुआ और विरोध करना बेहद कठिन था। ऐसा प्रतीत होता था कि असंख्य बुद्ध उसके हृदय पर भार डाल रहे हैं। सभी बुद्धदाव नक्षत्र उस पर टूट पड़े, जिससे वह कराहने लगा। इसे सहना लगभग असंभव लगा। अगले ही क्षण नौ स्वर्गीय परतों से असीम बौद्ध प्रकाश निकला। उन बुद्धदाव नक्षत्रों ने अपनी छवियों को सीधे नीचे की ओर फेंका। वे विशाल बुद्धों में परिवर्तित हो गए जिन्होंने सभी पर दबाव डाला। शक्ति तैरते हुए महल की ओर फैल गई और इसी तरह आदित्य के आसपास के लोगों को भी अपने दबाव में ला दिया। यह वास्तव में एक सर्वोच्च विश्व विनाशकारी दिव्य तकनीक के बराबर था। आदित्य का फिगर चमक गया। वह बिजली की गति से उड़ते हुए तैरते महलों में से एक की ओर बढ़ा। उनके प्रियजन यहाँ रहते थे। अगर विशाल बुद्ध ने इसे नष्ट कर दिया तो अंत अकल्पनीय रूप से भयानक होगा। अनगिनत विशेषज्ञ तैरते हुए महलों से सभी दिशाओं में उड़ गए। उनके भाव देखने में बेहद भद्दे थे। बुद्ध सम्राट ने बौद्ध साधकों और दुनिया के धर्मांतरित लोगों की शक्ति को अकेले अपने ऊपर इकट्ठा किया। क्या वास्तव में इसे तोड़ने का कोई उपाय नहीं था? अगर वे पश्चिमी दुनिया की सेना की ताकत को नहीं तोड़ पाए तो उनके पास जीत का कोई मौका नहीं होगा। आदित्य ने अपने तैरते हुए महल को ढकने के लिए तारों वाली जगह के दाव का उपयोग करते हुए हवा में उड़ान भरी। इस पर एक नज़र डालने से यह पूरा तैरता हुआ महल अंतरिक्ष और समय के माध्यम से हिलने लगा और और भी ऊँचा उठ गया। एक बुद्ध नक्षत्र ने एक बुद्ध को प्रकट किया, लेकिन आदित्य ने अपना हाथ उठाया और सीधे बुद्ध के माध्यम से छेद कर दिया। इसे हस्तक्षेप करने की अनुमति नहीं दी। ताकतवर, जैसा कि किसी ऐसे व्यक्ति से अपेक्षा की जाती है जिसने इस वर्तमान युग में खुद को कई बार हराया है। यू चांगकोंग ने आदित्य से बात की जो हवा में था। हालाँकि इतनी ताकत अभी भी पश्चिमी दुनिया के गंजा गधे के खिलाफ जीतने के लिए पर्याप्त नहीं थी। यदि कोई बुद्ध शासक के विरुद्ध जीतना चाहता है तो उसके पास केवल एक ही तरीका है। उन्हें पश्चिमी दुनिया की सेना के साथ उसका संबंध तोड़ना पड़ा और उन्हें उनके द्वारा प्रदान की जाने वाली विश्वास ऊर्जा को अवशोषित करने से रोकना पड़ा। यदि नहीं तो वह गंजा गधा उनमें से एक पराक्रमी के समान होगा, उसे कोई नहीं रोक सकेगा। यहाँ तक कि खुद यू चांगकोंग भी उस समय कुछ नहीं कर पाएँगे। यू चांगकोंग के आसपास विभिन्न आधिपत्य शक्तियों के उन स्वर्गीय देवताओं ने महसूस किया कि उनके दिल हिंसक रूप से कांप रहे थे। बहुत शक्तिशाली पश्चिमी दुनिया का वह विशाल बुद्ध उनके लिए बस एक अजय अस्तित्व था। इसके अलावा आदित्य पहले से कहीं ज्यादा मजबूत था, वह मूल रूप से पूरी तरह से बदल गया था। उस समय का युवक पहले से ही उन पात्रों में से एक था जो अब सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के शिखर पर खड़ा था। आदित्य के हाव भाव भद्दे हो गए। वह संबंध तोड़ने का तरीका निकालने की कोशिश कर रहा था। इस समय हरे रंग की एक दुबली आकृति अचानक आकाश में दिखाई दी और धीरे धीरे ऊपर चली गई।
संसार का चक्र उसकी आँखों में देखा जा सकता था और जब वह टहलता था तो आकाश से तारों का प्रकाश उसका पीछा करता हुआ प्रतीत होता था। कई नक्षत्रों ने उन पर अपना प्रकाश डाला। ऐसा था कि वह जहाँ भी जाता, वहाँ का इलाका तारों की रोशनी में नहा जाता। क्या एक शक्तिशाली विश्वास ऊर्जा है, वह आकृति शांति से बोली। वह आदित्य के पास गया। उनमें से दो बहुत सुंदर और असाधारण थे। ब्रह्मांड क्षेत्र के गॉडकिंग पूरे पश्चिमी दुनिया और उन लोगों के विश्वास को नियंत्रित करते हैं जिन्हें उन्होंने परिवर्तित किया था। वह उनके भाग्य और आस्था की ऊर्जा का उपयोग करना चाहता है, आदित्य बोला। विश्वास की शक्ति बौद्ध धर्म की आठ इंद्रियों को छूती है। वह लोगों को उनकी इच्छा से नियंत्रित कर रहा है। मैंने दो जन्मों तक साधना की है और मेरा वर्तमान साधना आधार आपके काम आ सकता है। हालाँकि मैं अकेले ऐसी शक्तिशाली शक्ति का विरोध नहीं कर सकता। हमें कुछ करने में सक्षम होने के लिए कई देवताओं की संयुक्त सेना की आवश्यकता होगी, हरे रंग की आकृति बोलती है। वह कोई और नहीं बल्कि हुआ ताइक्सू था। वास्तव में वह बहुत समय पहले से ही हेवन वॉल्ट में नौ स्वर्गीय परतों में खेती कर रहा है। वह अनगिनत वर्षों तक बंद दरवाजे के एकांत में रहे और स्वर्ग की दाओस में अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के बाद उन्होंने बाहर निकलने से इनकार कर दिया। वह अपने दो जीवन कालों में अपनी अंतर्दृष्टि को पूरी तरह से फ्यूज करना चाहता था और तब भी जब स्वर्ग की तिजोरी में देवता स्तरीय लड़ाई छिड़ गई थी, तब भी उसने अपनी एकांतवास को समाप्त नहीं करने का फैसला किया और उस लड़ाई में भाग नहीं लिया। केवल आज तक जब एक और भी भयानक देवता स्तर की लड़ाई छिड़ने वाली थी, क्या वह अंत में प्रकट हुआ था? काय करते? आठ इंद्रियों पर उनका नियंत्रण बेहद मज़बूत है। अब वह कई जिंदगियों को बंधकों के रूप में ले रहा है और पश्चिमी दुनिया की सेना के प्रति उनके विश्वास का उपयोग कर रहा है, जिससे वह अपनी बुद्धि दांव कलाओं में अंतहीन शक्ति को प्रवाहित कर सकता है। अगर हम उनके और उनके बीच के संबंध को तोड़ना चाहते हैं तो हमारी इच्छा को उनकी चेतना के समुद्र में प्रवेश करना होगा और उन्हें जगाने के लिए मजबूर करना होगा। मैं संसार के ताओ में साधना करता हूँ और मैं संसार के एक भ्रामक चक्र का निर्माण कर सकता हूँ जो स्वर्गीय ताओ द्वारा संचालित होता है धीरे धीरे संबंध तोड़ता है। लेकिन मुझे आप लोगों की आवश्यकता है कि आप सभी बाहरी खतरों से मेरी रक्षा करें और साथ ही बुद्ध सम्राट द्वारा किए गए हमलों से मेरी रक्षा करें। हुआ ताइक्सू बोला। आदित्य की आँखें चमक उठीं। ऐसा लगता था कि हुआ ताइक्सू को भी बौद्ध धर्म की आठ इंद्रियों की कुछ समझ थी और उसे पता था कि इसे कैसे तोड़ना है। इससे यह कहा जा सकता है कि संसार के ताओ पर उसका नियंत्रण बहुत मज़बूत था। लेकिन अगर वह भी पश्चिमी विश्व सेना और बुद्ध सम्राट के बीच के संबंध को तोड़ने में सक्षम नहीं था तो परम प्राचीन अमर लोकों में कोई भी ऐसा करने में सक्षम नहीं होगा जब तक कि वे पार नहीं जाते। आदित्य ने अपना सिर हिलाया और उसने अपने पिता किन युआनफेंग के साथ साथ उस पागल बूढ़े सनकी को एक संदेश प्रेषित किया। उसके बाद कुछ चोटी के पात्र अलग अलग दिशाओं से निकले और वे विशालकाय बुद्ध की ओर उड़े। यदि वे विशाल बुद्ध को हराना चाहते हैं तो उन्हें सबसे पहले यह करना होगा कि पश्चिमी विश्व सेना के साथ उनका संबंध काट दिया जाए। मैं तुम्हें वहाँ भेज दूँगा, आदित्य बोला। समय बीतता गया, हुआ ताइक्सू के साथ उसका फिगर सीधे गायब हो गया। वे अंतरिक्ष से गुजरे और विशाल बुद्ध के पीछे पश्चिमी विश्व सेना के ऊपर हवाई क्षेत्र में दिखाई दिए। अनगिनत निगाहें उनकी ओर मुड़ी, लेकिन पश्चिमी दुनिया की सेना के उन लोगों ने जल्द ही अपना सिर नीचे कर लिया जैसे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
अभी पश्चिमी विश्व सेना के सभी विशेषज्ञ एक के रूप में जुड़े हुए थे। उन्हें किसी विशेषज्ञ की कोई परवाह नहीं थी। छह पंखुड़ियों वाला एक स्वर्ण कमल प्रकट हुआ। अधिक पंखुड़ियाँ प्रकट होने पर यह खिलता रहा। पलक झपकते ही उस कमल ने पहले ही इस जगह को घेर लिया था और आदित्य और हुआ ताइक्सू की दिशा में बढ़ता रहा। ऐसा लग रहा था कि पंखुड़ियों के भीतर अनगिनत चेहरे थे जो खुद को आदित्य और हुआ ताइक्सू की आत्मा में ब्रांडेड कर रहे थे। इससे उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि उनकी आत्माओं के भीतर सीधे एक कमल खिल रहा है, जो उनके जीवन और आत्माओं को बर्बाद करने की धमकी दे रहा है। बुद्ध कलाएँ असीम रूप से गहन और अथाह थीं। अब जब पश्चिमी दुनिया की सेना का सारा विश्वास एक व्यक्ति पर इकट्ठा हो गया था तो उसकी शक्ति के खिलाफ बचाव करना बेहद मुश्किल था जब यह हमला बुद्ध सम्राट द्वारा किया गया था। तुम जाओ, यह मुझ पर छोड़ दो, आदित्य बोला। उसकी आकृति चमक उठी और सीधे अनगिनत पंखुड़ियों में घुस गई। उसका शरीर तब पूरी तरह से ढक गया था और उसके बाद जो पंखुड़ियाँ सब कुछ नष्ट कर सकती थीं, वे बंद होने लगीं। लेकिन इसी वक्त अंदर से तेज धमाके की आवाज़ सुनाई दी। उसके बाद पंखुड़ियों पर दरारों के रूप में कई छेद प्रकट हुए। हुआ ताइक्सू ने दरारों के माध्यम से क्षेत्र छोड़ दिया क्योंकि उसने अपनी दांव कला शक्ति को उजागर किया। और जब आदित्य और हुआ ताइक्सू ने अभिनय किया तो किन युआनफेंग और ग्रिम रिपर भी चले गए। किन युआनफेंग का फिगर अतुलनीय रूप से प्रभावशाली था। वह बाहर निकला और एक देवता के समान रूप में विस्तारित हुआ। छह रास्तों से रोशनी निकली, जिससे छह कोने बन गए। उसकी हथेलियाँ आसमान को चीरती हुई निकल गईं। ये शिखर तब विशाल बुद्ध के सिर की ओर उड़े, जो छह रास्तों में सिर को भस्म करना चाहते थे। ग्रिम रीपर ने अपनी निगाहें विशाल बुद्ध की ओर घुमाईं। उसके बाद उसकी सूक्ष्म आत्मा जो उसके पीछे थी, उसने मृत्यु की किरणों को विकीर्ण करना शुरू कर दिया, जिससे सभी बुद्धों को ढकने की कोशिश में हर जगह मौत की आत्माएँ पैदा हो गईं। आदित्य, किन युआनफेंग और ग्रिम रीपर वर्तमान में सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में शिखर पर खड़े तीन सबसे मज़बूत पात्र थे। जब वे तीनों सेना में शामिल हो जाते तो विशालकाय बुद्ध भी कुछ समय के लिए बंधे रहते। युद्ध के मैदान में जहाँ आदित्य थे, वहाँ पंखुड़ियाँ टूटती रहीं। आदित्य ने हुआ ताइक्सू की दिशा में केवल देखा कि संसार प्रकाश का एक हिस्सा प्रकट हो रहा है, जो पश्चिमी विश्व सेना पर चमक रहा है। इस समय हुआ ताइक्सू अतुलनीय रूप से देदीप्यमान था, संसार और पुनर्जन्म के देवता जैसा दिखता था। वास्तव में आदित्य उससे बुद्धि ऊर्जा भी महसूस कर सकता था। यह ऐसा था जैसे हुआ ताइक्सू ने पहले भी बौद्ध पथ पर साधना की थी। पश्चिमी विश्व सेना संसार प्रकाश से आच्छादित थी। उन सभी ने संसार के एक भ्रामक चक्र में प्रवेश किया, जैसा कि उन्होंने जो कुछ भी अनुभव किया है, वह एक बार फिर से उनके दिमाग में चल रहा है। ये दृश्य सभी गहन भावनाओं के थे, जहाँ वे भावनात्मक रूप से चले गए थे। उनके प्रियजन, उनके साथी, उनके मित्रों ने उनके लिए जो बलिदान दिए, उनके स्वामी ने उन्हें ईमानदारी से कैसे पाला। ये सभी दृश्य उनके दिमाग में कौंध गए, जो बुद्ध सम्राट ने उन्हें पहले दिखाए थे, उससे बिल्कुल अलग थे। उनके भीतर दो भिन्न प्रकार की आस्था ऊर्जा टकराई। हुआ ताइक्सू के शरीर से निकलने वाली रोशनी तेज हो गई क्योंकि उसने धीरे से बात की। शुरुआत में मैंने संसार के भावहीन दाव को विकसित किया। हालाँकि मेरे पूरे जीवन भर के लिए अपनी भावनाओं को बुझाने के बावजूद मैं अभी भी नहीं जानता कि मेरी साधना का अंतिम लक्ष्य क्या है।
सब कुछ त्यागने और एक बार फिर से पुनर्जन्म में प्रवेश करने के बाद केवल तभी मैंने सीखा कि भावनाहीन होना यह सत्यापित करने का एक मध्य बिंदु है कि मेरे दूसरे जीवनकाल में मेरी साधना के दौरान भावनाओं का होना कितना महत्वपूर्ण है। कोई भावना नहीं, कोई प्यार नहीं, कोई इच्छा नहीं, कोई जरूरत नहीं। क्या मैं अब भी एक इंसान रहूंगा? यह और कुछ नहीं बल्कि एक प्रेत होगा, स्वर्गीय दाओ की एक कठपुतली। उनकी आवाज सभी के मन में घर कर गई। जिन लोगों ने इसे सुना, वे भीतर की भावनाओं को महसूस कर सकते थे क्योंकि उनकी इच्छा डगमगा रही थी। पश्चिमी दुनिया में कई सेनाएं जागृत होने लगीं, अब आंख बंद करके अपना विश्वास प्रदान नहीं कर रही हैं। वे हक्का बक्का थे। जैसे ही वे जागे, विशालकाय बुद्ध द्वारा ग्रिम रीपर और किन युआनफेंग के खिलाफ छोड़ी गई शक्ति धीरे धीरे कमजोर होती दिख रही थी, लेकिन फिर भी यह बेहद शक्तिशाली था। पश्चिमी स्वर्ग के कई बुद्ध भगवानों ने अपनी निगाहें हुआ ताइक्सू की ओर मोड़ी। बुद्धों में से एक ने अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया और बोला, तो यह कनिष्ठ प्रशिक्षु भाई है जो वापस आ गया है। आप बुद्ध के पास क्यों नहीं लौटते, बल्कि इसके बजाय विश्वासियों को नुकसान पहुंचाने का विकल्प चुनते हैं? जूनियर प्रशिक्षु भाई बुद्ध भगवान के शब्दों को सुनकर सभी को अपने दिल कांपने का अनुभव हुआ। कुछ अविश्वसनीय लग रहा था। पश्चिमी स्वर्ग के एक बुद्ध स्वामी ने वास्तव में हुआ ताइक्सू को जूनियर अप्रेंटिस ब्रदर कहा था। प्रभुत्वशाली शक्तियों के कुछ प्रमुख चरित्रों की आंखें किसी व्यक्ति के बारे में सोचते ही चमक उठीं। उसके बाद उनके दिल हिंसक रूप से तेज हो गए। तुम सब उसे जानते हो, यू चांगकोम ने अपने आसपास के लोगों पर नजर डाली। पश्चिमी स्वर्ग के बुद्ध स्वामी सभी अलग अलग दासों की खेती करते हैं। कर्म का दाव, पुनर्जन्म का दाव, दूसरे किनारे का दाव, संसार का दाव। कई साल पहले पश्चिमी स्वर्ग में सर्वोच्च प्रतिभा वाला एक बौद्ध साधक प्रकट हुआ। बौद्ध धर्म में उनकी उपलब्धियां बेहद गहरी थीं और वे असंख्य बुद्ध कलाओं और तकनीकों में पारंगत थे। वह पश्चिमी स्वर्ग में सबसे कम उम्र के बुद्ध भगवान थे और उनके पास चौंकाने वाली समझ क्षमता थी। संसार के दांव में अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए उन्होंने अपनी भावनाओं को तोड़ दिया। एक नज़र से वह अपने लक्ष्य को संसार के चक्र में हमेशा के लिए डुबो सकता है, खुद को उस बिंदु तक निकालने में असमर्थ जहां वे आत्महत्या का चुनाव करेंगे। उनकी उपलब्धियां अथाह थीं। ईश्वर विनाश पैलेस के नेता ने जारी रखा। हालांकि उसके बाद यह अफवाह है कि वह अपनी खेती पर संदेह करने लगा, यह महसूस करते हुए कि कहीं कोई गलती थी। वह एक अदृश्य बंधन महसूस कर सकता था। अंत में संदेह इस हद तक तीव्र हो गए कि इस परम बुद्ध भगवान चरित्र ने बौद्ध संप्रदाय पर सवाल उठाना शुरू कर दिया। उनका व्यक्तित्व स्वभाव से विद्रोही था और उन्होंने वही किया जो वे चाहते थे। क्योंकि वह बिना भावनाओं के व्यक्ति थे, कोई भी उनका कुछ नहीं कर सकता था। अन्य बुद्ध भगवान अंततः उसे दबाने के लिए सेना में शामिल हो गए, लेकिन उसने उनमें से एक को मार डाला और पश्चिमी स्वर्ग से भागने में सफल रहा। इसके बाद उनकी कोई खबर नहीं आई। किसी ने दावा किया कि वह चुपचाप खेती कर रहा था, दूसरों ने दावा किया कि वह पहले से ही पश्चिमी स्वर्ग द्वारा शिकार किया गया था। एक और अफवाह है जो बताती है कि वह संसार में खुद को तरोताजा कर रहा था। अब ऐसा लगता है कि पिछली अफवाह अधिक सटीक थी। उसने सब कुछ छोड़ दिया और संसार के चक्र में प्रवेश किया और न केवल वह एक भावनाहीन व्यक्ति नहीं है, वह भावनाओं से भरा हुआ व्यक्ति था और इस निष्कर्ष पर पहुंचा कि भावनाहीनता और कुछ नहीं बल्कि एक पैमाना है जिससे कोई यह माप सकता है कि भावनाएं कितनी महत्वपूर्ण हैं।
यू चांगकोंग की आँखें चमक उठीं। एक देवता के रूप में अपने पिछले जीवन या यूचांगकों के रूप में इस जीवन के बावजूद ऐसा लगता था कि वह इस सर्वोच्च बुद्ध भगवान के युग से चूक गए थे। क्योंकि उसे हुआ ताइक्सू की कहानी के बारे में कोई जानकारी नहीं थी, उसने इस तरह के एक और महान चरित्र के अस्तित्व की उम्मीद नहीं की थी। अतीत में उन्होंने एक भावहीन दाव की खेती की थी, लेकिन आज वे भावनाओं के व्यक्ति थे। इन दो प्रकार के कंट्रास्ट से ग्रेट दाव को पूरी तरह से बेहतर ढंग से समझने में मदद मिल सकती है। कोई आश्चर्य नहीं कि वह आज इतना शक्तिशाली था। उस समय मुझे पहले से ही लगा था कि पश्चिमी स्वर्ग के दाउस गलत थे। और अब पश्चिमी स्वर्ग के वर्तमान कार्यों ने वास्तव में सत्यापित किया है कि छोड़ने के मेरे पिछले कार्य सही थे। अतीत में मैं बुद्ध भगवान की उपाधि पाने के योग्य नहीं था और बौद्ध साधक होने के योग्य नहीं था। इस जीवन में मैं अब बुद्ध पथ की साधना नहीं करता, लेकिन एक बात निश्चित रूप से जानता हूँ। पश्चिमी स्वर्ग बौद्ध धर्म का प्रतिनिधित्व करने के योग्य नहीं है, हुआ ताइक्सू बोला। नीच प्राणी, आपने हमारे संप्रदाय को धोखा दिया और आप अभी भी अपने झूठ से लोगों को प्रभावित करने की हिम्मत करते हैं। तुम्हें आज मार दिया जाना चाहिए। एक और बुद्ध भगवान गुस्से से बोले। हालाँकि हुआ ताइशु ने परवाह नहीं की। पश्चिमी दुनिया की सेना पर इसकी रोशनी कम होने के साथ साथ उनका ताव जारी रहा। पश्चिमी विश्व सेना में कई लोगों के चेहरे से आँसू बह निकले। वे समारा के चक्र में जागृत होने लगे और समझ गए कि बुद्ध सार्वभौम के दाव ने उन्हें बरगलाया है, जिससे वे खुद को निकालने में असमर्थ हो गए क्योंकि वे उनके बुद्ध दाव में गिर गए थे। उन्होंने वास्तव में सब कुछ त्याग दिया और पश्चिमी स्वर्ग का अनुसरण किया। यह बहुत ही हास्यास्पद था। क्या उन्होंने महान दाव का पीछा करने के लिए ऐसा किया? वे किसके महान दाव का अनुसरण कर रहे थे? यदि पश्चिमी स्वर्ग आज स्वर्ग की तिजोरी पर कब्जा करने में कामयाब हो जाता है, जिससे बुद्ध सम्राट की योजना सफल हो जाती है, तो इसका क्या उपयोग होगा? हुआ ताइक्सू के दाव के प्रभाव में अधिक से अधिक लोग जाग गए। दैत्य बुद्ध की शक्ति भी निरंतर क्षीण होती जा रही थी। यह स्वाभाविक रूप से किंग युआनफेंग और ग्रिम रीपर द्वारा उत्पन्न खतरे को मजबूत और मजबूत बनाने का कारण बना। वे पहले से ही विशालकाय बुद्ध को नियंत्रित कर सकते थे। पश्चिमी विश्व सेना के विश्वास से स्थापित सर्वोच्च गठन जिसने विशाल बुद्ध को अपनी विश्वास शक्ति का उपयोग करने की अनुमति दी, उखड़ने लगी। लेकिन इस समय पश्चिमी स्वर्ग के बुद्ध देवताओं के चेहरों पर ठंडी मुस्कान देखी जा सकती थी। उसके बाद उनमें से एक ने ठंडेपन से कहा, छोटे भाई, क्या तुम सच में सोचते हो कि तुम्हारी हरकतें काम आएंगी? हुआ ताइक्सू का दिल कांप उठा। उसकी सुंदर आंखें विशाल बुद्ध की ओर मुड़ गईं, जैसे कि बेचैनी की प्रबल भावना अचानक उसके हृदय में भर गई। वह एक बार पश्चिमी स्वर्ग के एक बुद्ध भगवान थे और उनके द्वारा उपयोग की जाने वाली दाव कलाओं और तकनीकों से बहुत परिचित थे। यदि उसकी हरकतें प्रतिद्वंद्वी की ताकत को भी कम नहीं कर सकीं, तो शायद इसका मतलब यह था कि बुद्ध सम्राट ने स्वर्ग को चुनौती देने वाले भव्य दांव पर पूरी तरह से महारत हासिल कर ली थी। अगर वास्तव में ऐसा है तो संसार का उसका दाव शायद बेकार होगा। असीम तारों का प्रकाश आकाश से झरता है।
अनगिनत नक्षत्रों ने विशाल बुद्ध पर अपना प्रकाश डाला और उसके बाद विशाल बुद्ध से लेकर पश्चिमी विश्व सेना तक के प्रकाश को परावर्तित किया। एक पल में परावर्तित बौद्ध प्रकाश भव्यता से भड़क उठा और एक असीम विशाल स्थान को फैलाना और घेरना शुरू कर दिया। उस अंतरिक्ष में हर कोई जो परावर्तित बौद्ध प्रकाश से चमक रहा था, ऐसा प्रतीत होता था कि उसने विशाल बुद्ध के साथ एक रहस्यमय संबंध स्थापित कर लिया है। बुद्धि मंत्रों ने हवा भर दी, भाग्य के सच्चे भाषण की तरह। असंख्य जिंदगियों का भाग्य ऐसा था जैसे वे अब अपने नहीं थे। उनके सिर से बौद्ध प्रकाश निकल रहा था और वे बौद्ध दीपक की तरह लग रहे थे, जो पूरे क्षेत्र को रोशन करने के लिए चमक रहे थे। सबकी किस्मत भी जगमगाती दिख रही थी, दियों में जल रही थी। बुद्ध का प्रकाश हुआ ताइक्सू की ओर प्रवाहित हुआ, उसे घेर लिया और सीधे उसमें रिसने लगा। हुआ ताइक्सू के हाव भाव काफी बदल गए। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और उसका शरीर वास्तव में कांपने लगा। वह अपने शरीर से बाहर निकलते हुए एक भ्रमपूर्ण आकृति को हल्के से महसूस कर सकता था। इस भ्रामक आकृति में उनका रूप था और यह उनके भाग्य का प्रतिनिधित्व था। एक बार जब उसकी भाग्य आत्मा ने अपना शरीर छोड़ दिया तो उसका भाग्य दूसरों के नियंत्रण में होगा। नियंत्रक उससे कुछ भी करवा सकता था जो वे चाहते थे। भाग्य का ताव सभी को कष्टों से मुक्ति दिला सकता है। कौन अब भी बौद्ध धर्म की ओर मुड़ने के धार्मिक मार्ग का विरोध कर सकता है? बुद्धों में से एक ने बात की, उसकी टकट की चरम सीमा तक तेज थी। तो क्या हुआ भले ही विद्रोही हुआ ताइक्सू बेहद शक्तिशाली था। अब यह वह युग नहीं था जहां हुआ ताइशु ने अपना पहला जीवन जिया था। उस समय भगवान बुद्ध अपनी चोटों के कारण प्रकट नहीं हो सके। हालांकि पश्चिमी स्वर्ग के बुद्ध स्वामी अपने देवता के अस्तित्व के बारे में जानते थे, वे यह भी जानते थे कि वह घायल हो गया था और पश्चिमी दुनिया की योजनाओं को निर्देशित करने में सक्षम नहीं था। लेकिन अब अतीत से अलग था। इस युग में बुद्ध सम्राट पहले ही वापस आ चुके थे। वे पाश्चात्य जगत के स्वामी थे। उसके साथ हुआ ताइशु कैसे कोई चाल चल सकती थी? हुआ ताइक्सू से अनगिनत परछाइयां प्रकट हुई। ये सारी परछाइयां उसे लग रही थीं। वह तेजी से पीछे हट गया और संसार प्रकाश की तरंगों को उड़ा दिया। वह अपने और बुद्ध प्रकाश के बीच के संबंध को तोड़ना चाहता था। वह असफल रहा। आदित्य के भाव कठोर हो गए। वे सफलता से केवल एक कदम दूर लग रहे थे, लेकिन अंत में वे फिर भी असफल रहे। उस दैत्य बुद्ध से उसे भाग्य की शक्ति का आभास हो गया। यदि भगवान बुद्ध वास्तव में भाग्य को नियंत्रित कर सकते हैं तो इस दुनिया में कोई भी उनके खिलाफ कैसे लड़ सकता है? अचानक विशाल बुद्ध ने अपना लक्ष्य बदल दिया और हुआ ताइक्सू पर हमला करना शुरू कर दिया, जैसे वह हुआ ताइक्सू को नष्ट करना चाहता था जो बौद्ध संप्रदाय का गद्दार था। हुआ ताइक्सू आसमान में उड़ता रहा। भयानक विशाल बुद्धा ने हुआ ताइक्सू की ओर एक विशाल हाथ पकड़ लिया और जब हुआ ताइक्सू ने चकमा देना चाहा तो ऐसा लगा कि उसके चारों ओर की पूरी जगह बंद हो गई है। उसका शरीर हिलता डुलता नहीं लग रहा था। उस विशाल हाथ ने पकड़ लिया जिसमें असीम बुद्धि शक्ति थी जो स्वर्ग को स्थिर कर सकती थी। हुआ ताइक्सू की संसार की आंखें भयानक रोशनी से चमक उठीं। जैसे ही वह संसार के चक्र में प्रवेश करता है, प्रकाश की त्रिज्या तेजी से फैलती जाती है, जिससे उसका शरीर ढक जाता है।
बुद्ध लामबंदी बल टूट गया था। जब वह विशाल ताड़ नीचे गिरा तो हुआ ताइक्सू का शरीर पहले ही दूसरे स्थान पर आ चुका था। हालाँकि हमले बंद नहीं हुए। यह ऐसा था जैसे विशाल बुद्ध तब तक नहीं रुकेंगे जब तक हुआ ताइक्सू को मार नहीं दिया जाता। जहाँ तक किन युआनफेंग, ग्रिम रीपर और आदित्य की बात है, उन तीनों को विशाल बुद्ध ने नजरअंदाज कर दिया था। उन तीनों ने अपनी निगाहें विशालकाय बुद्ध की ओर घुमाई और पूरी ताकत से हमले शुरू कर दिए जो बुद्ध पर पूरी दुनिया को नष्ट कर सकते थे। विशाल बुद्ध ने लाखों हथेलियों को प्रकट किया और हमलों के खिलाफ बचाव किया, लेकिन उसके पास सब कुछ रोकने का कोई तरीका नहीं था। किन युआनफेंग की छह रास्तों की शक्ति उसके सिर में घुस गई, उसे पूरी तरह से चकनाचूर कर दिया। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि प्रस्फुटित होने वाली विनाशकारी शक्ति कितनी भयानक थी। हालाँकि उनके पास खुश होने का समय नहीं था। बुद्धा पाम्स की हरकतें बंद नहीं हुई और अन्य हमलों के बैराज के खिलाफ बचाव करते हुए हुआ ताइक्सू पर हमला करना जारी रखा। वे उसके सिर के टुकड़े टुकड़े करके उसे मार भी नहीं सकते, बहुत से लोग अवाक थे। वे सिरविहीन विशालकाय बुद्ध को घूरते रहे। क्या ऐसा हो सकता है कि यह भगवान बुद्ध का मूल शरीर नहीं था? वह वास्तव में कितना राक्षसी था। हुआ ताइक्सू का दिल कांप उठा जब उसने देखा कि उस पर बौद्ध हमले जारी हैं। वह जानता था कि यद्यपि वह पहले दूसरे पक्ष के दावों को मिटाने में कामयाब नहीं हुआ था, वास्तव में उसके हमले का कुछ प्रभाव था। यदि नहीं तो बुद्ध की यह मूर्ति उसे खत्म करने की चाहत में पूरी तरह से बाहर नहीं जाएगी। साथ ही जब उन्होंने देखा कि विशालकाय बुद्ध का सिर फोड़ दिए जाने के बावजूद कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, तो उन्हें अचानक पश्चिमी स्वर्ग में एक भयानक अफवाह याद आई। जोर से पुकारने पर उसका दिल सदमे से भर गया। विशाल स्वर्ण बुद्ध शरीर पर हमला करना बंद करो, यह बुद्ध सार्वभौम नहीं है। यह कोई भी नहीं है। यह विशाल मूर्ति दुनिया के सभी बौद्ध काश्तकारों की एकत्रित आस्था से बनी है। इसके नियंत्रक अंधेरे में रह सकते हैं और इसके नियंत्रक निस्संदेह पश्चिमी दुनिया के सच्चे देवता हैं। भले ही यह संपूर्ण विशाल बुद्ध शरीर बिखर कर बिखर जाए, बुद्ध सम्राट बिल्कुल भी आहत नहीं होंगे। उस मामले में यहाँ तक कि अब तक हमने असली बुद्ध शासक को बिल्कुल भी नहीं देखा है। आदित्य को कुछ झटका लगा। तो उस विशाल बुद्ध का निर्माण एकत्रित विश्वास से हुआ। वे बुद्ध सम्राट से बिल्कुल भी नहीं मिले हैं। इस बार प्रतिद्वंद्वी बहुत परेशानी भरा था। सचमुच अभूतपूर्व रूप से भयानक। इस समय हेवन वॉल्ट के बाहर से प्रकाश की एक किरण उड़ी। प्रकाश की यह किरण अतुलनीय रूप से देदीप्यमान थी और विशाल प्राचीन बुद्ध के ठीक सामने रुक गई। यह आकृति वास्तव में एक महिला थी। वह अतुलनीय रूप से सुंदर थी और असीम भव्यता से ओतप्रोत थी। उसने फिर उस स्थान पर एक नजर डाली जहाँ आदित्य और ग्रिम रीपर थे। उसके बाद उसने अपनी आँखें बंद कर लीं और उसका शरीर अचानक तारों की रोशनी में डूब गया। एक क्षण बाद एक और आकृति दिखाई दी जो इतनी सुंदर थी कि हर कोई बेदम हो जाता था। इस खूबसूरत आकृति ने एक अद्वितीय शक्ति की भावना का परिचय दिया जैसे वह एक युग की शासक थी। पहली युवती के पीछे उस आकृति को देखकर ग्रिम रीपर की निगाहें जम गईं।
उसका शरीर सचमुच सिहर उठा। उसे उम्मीद नहीं थी कि इतने सालों बाद भी वह उसे वापस लौटते हुए देख पाएगा। इसके अलावा वह उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ रहा होगा। आदित्य ने उस युवती की ओर देखा और चिल्लाया, युहुआंग। तो यह पता चला कि जो आकृति दिखाई दी वह कोई और नहीं बल्कि बेमिन योहुआंग थी। और उस भव्य देवी के लिए जो उसके पीछे दिखाई दी, वह अविनाशी स्वर्ग भगवान के अलावा और कोई नहीं थी। अविनाशी स्वर्ग प्रभु जीवित प्रतीत हो रहे थे। वह उनके सामने प्राचीन विशाल बुद्ध को घूर रही थी क्योंकि उसकी आँखें ठंडक से टिमटिमा रही थीं। यह अनगिनत वर्षों पहले नश्वर शत्रुओं के बीच एक मिलन था। उस समय प्राचीन एज्योर मिस्टिक की विश्व विनाशकारी लड़ाई के पीछे का मास्टरमाइंड कोई और नहीं, बल्कि पश्चिमी दुनिया के भगवान बुद्ध सार्वभौम थे। उन्होंने ही एज्योर मिस्टिक को नष्ट किया था। वह एज्योर मिस्टिक के स्वर्ग भगवान के रूप में अपने अमर स्थानों की रक्षा करने में विफल रही, जिसके कारण यह नष्ट हो गया। उसके पक्ष में अनगिनत देवता गिरे थे, साधारण साधकों का उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं थी। जो मर गए वो इतिहास के धूल के कण हो गए, एक पूरी दुनिया तबाह हो गई। वह कितना क्रूर था। नफरत का यह कर्ज हालाँकि अनगिनत साल बीत चुके थे, लेकिन वह इसे हमेशा याद करती थी और इसे अपने दिल में उकेर लेती थी। अनंत आत्मिक शक्ति ने चारों ओर छा लिया। अविनाशी स्वर्ग भगवान के चारों ओर अनगिनत प्रभामंडल प्रकाशित हुए, प्रत्येक एक भ्रामक आत्मा का प्रतिनिधित्व करता है। वे संख्या में अंतहीन प्रतीत होते थे और मृत्यु आत्माओं की सेना के समान थे। ये आत्माएँ सभी विशेषज्ञ थीं जो प्राचीन अजुरे रहस्यवादी की रक्षा में मारे गए थे और अब सभी जागृत हो गए हैं। वे प्रतिशोध से भरे हुए लौट आए। क्या आप वास्तव में वापस आ सकते हैं? विशाल बुद्ध से एक आवाज निकली, जैसे उन्होंने अविनाशी स्वर्ग भगवान को पहचान लिया। हालाँकि वह पश्चिमी विश्व सेना के एकत्रित विश्वास से बना था, लेकिन उसे नियंत्रित करने वाला कोई और नहीं बल्कि बुद्ध सम्राट थे। बुद्ध शासक स्वाभाविक रूप से अविनाशी स्वर्ग भगवान को पहचानेंगे। वह स्वर्ग की तिजोरी पर हमला करने के लिए विश्वास की शक्ति उधार ले रहा था, अपनी खुद की ताकत को चौंकाने वाले स्तर तक मजबूत कर रहा था। यहाँ तक कि जब वह अपनी चरम अवस्था में थे, तब भी वे इतने शक्तिशाली पहले कभी नहीं थे। यह उनके परिवर्तन के बाद बुद्ध सार्वभौम था। अनगिनत वर्षों तक स्वस्थ होने के बाद वे लौटे और अंतर्दृष्टि प्राप्त करने और विभिन्न दांवों में महारत हासिल करने के बाद वे पहले से कहीं अधिक मजबूत होकर लौटे। वह अब लगभग कुछ भी करने में सक्षम था। क्या इस दुनिया में अब भी कोई था जो उसके रास्ते और महत्वाकांक्षा को रोक सकता था? स्वर्ग की तिजोरी को अपने कब्जे में लेने के बाद वह जनता को परिवर्तित करते हुए सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों को नियंत्रित करने के लिए अपने संचालन के आधार के रूप में उपयोग करेगा। तैंतीस अमर लोकों के सभी लोग अपने विश्वासों को बदल देंगे और अपने विश्वास को उसके प्रति निर्देशित करेंगे। उस समय वह अपने शरीर को नौ स्वर्गीय परतों से बाहर निकलने और वास्तव में श्रेष्ठता प्राप्त करने की अनुमति देने के लिए असीम विश्वास का उपयोग कर सकता था।
जब वह समय आया तो यह ब्रह्मांड अब उसे प्रतिबंधित नहीं कर पाएगा। वह तब सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों का अंतिम राजा बन जाएगा। जब आप वापस आ सकते थे तो मैं क्यों नहीं अविनाशी स्वर्ग प्रभु बोला, जैसे वह सच में लौट आई हो। एक बार उसने प्राचीन एज्योर मिस्टिक को दफनाने के लिए अपनी आत्मा को तितर बितर करने के लिए एक स्वर्ग विरोधी विधि का इस्तेमाल किया। वहाँ अनगिनत आत्माओं को सील कर दिया, उनके प्रतिशोध को दूर रखा। उसने यह सब इस उम्मीद में किया था कि एक दिन ऐसा आएगा जहाँ प्राचीन एज्योर मिस्टिक की आत्माओं को जगाया जा सकता है और दुनिया को नष्ट करने वाली लड़ाई का बदला ले सकती है। बीमिंग युहुआंग कोई और नहीं बल्कि वह व्यक्ति था जिसने उसे जगाया। उसे ग्रिम रीपर द्वारा चुना गया था और न केवल उसने उसे जगाया है, बल्कि उसने उन आत्माओं को भी जगाया है जो प्राचीन एज्योर मिस्टिक में अनगिनत वर्षों से बंद हैं। इंपीरिशेबल हेवन लॉर्ड और बेमिंग यूहुआंग के पीछे प्राचीन एज्योर मिस्टिक से मौत की आत्माओं की सेना देखी जा सकती थी। वे युद्ध के लिए लौट आए हैं। उनका केवल एक ही उद्देश्य है और वह है पश्चिमी स्वर्ग को नष्ट करना। बस आत्माओं का एक गुच्छा, क्या आपको सच में लगता है कि वे कुछ भी कर सकते हैं? मैं आप सभी को आपके कष्टों से मुक्ति दिलाने के लिए अपनी सर्वोच्च बौद्ध कलाओं का उपयोग करूँगा। वह आंकड़ा बर्फीले ढंग से बोला। उसके बाद अनगिनत बुद्ध हवा में प्रकट हुए। उनके द्वारा बोले जाने वाले बौद्ध मंत्रों में मुक्ति की शक्ति समाहित प्रतीत होती थी। एक पल में असीम बौद्ध प्रकाश चमक उठा, तारों भरे आसमान को ढक लिया, उस जगह को भी शामिल कर लिया जहाँ बेमिन योहुआंग और इम्पेरिशेबल हेवन लॉर्ड थे। मौत की आत्माओं की सेना के आसपास चरित्र के अनगिनत रनवे सीधे खुद को आत्माओं के शरीर में ब्रांडेड करते हैं, उन्हें नष्ट करने का इरादा रखते हैं। यह विशाल बुद्ध प्रतिमा असंख्य बौद्ध कलाओं में सक्षम है, वह कुछ भी कर सकती है। कई लोगों ने चुपचाप आह भरी। पश्चिमी दुनिया का गॉडकिंग बहुत मज़बूत था, वह हर चीज़ में कुशल था और किसी भी प्रकार की बौद्ध तकनीक या कला को सबसे बड़े प्रभाव में ला सकता था। हालाँकि इसी क्षण मौत की आत्माओं की सेना के आंकड़े तेज़ी से भ्रामक हो गए, जैसे वे अस्तित्वहीन हो रहे थे। एक अदृश्य ऊर्जा बीमिंग यूह्यूएन की ओर प्रवाहित हुई जैसे मृत्यु आत्माओं के भीतर की ऊर्जा सभी उसी की थी। बेहोश आत्माएँ उसके अस्तित्व के भीतर और बाहर झिलमिला रही थीं, जैसे कि उनके पास शून्य शरीर हो। उनके हौसले ऐसा लग रहे थे जैसे वे किसी भी क्षण गायब होने वाले हों। इससे उद्धार के उपवाक्य का प्रभाव समाप्त हो गया। रनवर्ड्स ने हवा के अलावा कुछ भी नहीं मारा, वे अभी भी बेहद शक्तिशाली थे, लेकिन लक्ष्य बनाने के लिए कोई लक्ष्य नहीं था। बीमिंग युहुआंग ने अपनी आँखें बंद कर लीं। उसके लंबे बाल हवा में लहरा रहे थे। इस समय वह असाधारण रूप से सुंदर और अतुलनीय रूप से पवित्र और पवित्र थी, नौ स्वर्गों की एक युवती की तरह। इस समय वह अपने पीछे खड़े अविनाशी स्वर्ग के भगवान की तुलना में भी थी, क्योंकि उसकी आभा में महिमा का संकेत था। खूबसूरती के मामले में वह बिल्कुल भी कम नहीं थी। अविनाशी स्वर्ग के प्रभु ने आगे देखा, उसकी आँखें शीतलता से टिमटिमा उठीं। बुद्ध शासक इन आत्माओं को छुड़ाना चाहते थे। मौत की आत्माओं की सेना को किसी और ने नहीं, बल्कि बेमिन योहुआंग ने जगाया था। उन पर हमला करना इतना आसान नहीं होने वाला था। ऐसा लगता है कि विशाल बुद्ध को भी इसका आभास हो गया था। बीमिंग यूह्यूएन तब महत्वपूर्ण घटक था। अगर उसने उसे मार डाला तो सब कुछ हल हो जाएगा। स्वर्ग के भगवान के रूप में आपने वास्तव में सब कुछ एक जूनियर को सौंप दिया। क्या यह तुम्हारी विरासत है?
विशाल बुद्ध बोले, अविनाशी स्वर्ग के भगवान ने उसे देखा, कोई इतना स्वार्थी जैसा कि आप कभी नहीं समझ पाएँगे। आपके लिए इस दुनिया में लोग आपकी इच्छाओं को प्राप्त करने में मदद करने के लिए उपकरण से ज़्यादा कुछ नहीं है। आपको उनके जीवन और मृत्यु की कोई परवाह नहीं है, और यदि यह आपके उद्देश्य के अनुकूल है तो आप स्वेच्छा से एक दुनिया को नष्ट कर देंगे। उस समय प्राचीन एजियोर मिस्टिक एक अच्छा उदाहरण था। आज आप अपने उद्देश्य के लिए फिर से पश्चिमी दुनिया में सभी को नियंत्रित करते हैं। शायद इस दुनिया में आपके जैसा दुष्ट कोई नहीं है। इससे भी अधिक भयानक बात यह है कि आप अभी भी बुद्ध होने के मुखौटे के पीछे कार्य करना चाहते हैं। युहुआंग उसे अपनी ताकत महसूस करने दें, अविनाशी स्वर प्रभु बोले। बीमिंग योहुआंग ने अभी भी अपनी आँखें बंद कर रखी थीं। एक पल में तारों भरे आकाश में सभी देवताओं सहित सभी को एक अजीब सी अनुभूति हुई। यह ऐसा था जैसे कोई रहस्यमय ऊर्जा उनकी आत्माओं में प्रकट हो गई हो और सीधे उनकी आत्माओं पर हमला कर सकती हो। वह अब और भी भयानक है, यू चांगकों के पास के कुछ देवताओं के भाव बदल गए। उस समय हेवन वॉल्ट के भीतर लड़ाई में उनमें से कुछ ने पहले से ही बीमिन युहुआंग की आत्मा को रोकने की क्षमता का अनुभव कर लिया था। इस प्रकार की क्षमता जो अपने लक्ष्य की आत्माओं पर सीधे हमला करने के लिए रक्षा की उपेक्षा कर सकती थी, वह बहुत भयानक थी। इससे बचाव का कोई तरीका ही नहीं था। अब जबकि बेमिंग युहुआंग पहले से ज़्यादा मज़बूत थी, अगर उसने सीधे आत्मा पर हमला किया तो परिणाम कितने अधिक भयानक होंगे। ऐसा कोई नहीं था जो उनके जीवित रहने की गारंटी दे सके। अगर उन्हें उससे आत्मा का दौरा पड़ा तो वे शायद मर जाएँगे। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों के इस अंतिम संघर्ष में अंत क्या होगा? कोई भी अनुमान नहीं लगा सकता था कि अंतिम विजेता कौन होगा। आत्मा रुको, बेमिन योहुआंग के लंबे बाल हवा में नाच रहे थे। उसकी सुंदरता असाधारण थी। जैसे ही उसके मुँह से ठंडी आवाज़ निकली, उसके रूबी लाल होंठ हिल गए। एक पल में विशाल बुद्ध के पीछे बैठे अनगिनत विशेषज्ञों ने महसूस किया कि उनके शरीर में अकड़न आ रही है। उनके शरीर से निकलने वाला बौद्धिक प्रकाश कमज़ोर पड़ गया क्योंकि उनकी आत्माएँ काम करना बंद कर रही थीं, जैसे वे जमी हुई हों। पाले की परतों ने उनके शरीर को ढक दिया क्योंकि वे बर्फ़ की मूर्तियाँ बन गईं, हमेशा के लिए तारों वाली जगह में जम गईं। क्या आपको लगता है कि यह उपयोगी होगा? वह विशाल बुद्ध ठंडेपन से बोला। उसकी आवाज़ तारों भरे आकाश में गूंज उठी। अनगिनत लोगों ने उनकी आवाज़ सुनी। उनके दांव के प्रकाश ने पश्चिमी दुनिया के सभी लोगों को आच्छादित कर लिया। वह उनके साथ एक था। भाग्य ने उन्हें एक साथ बाँध दिया और वे अब एक इकाई थे। चूँकि यह मामला है, उनके दाव भी समान हैं। समय उल्टा, जैसे ही उसकी आवाज़ सुनाई दी, बुद्ध की रोशनी और भी तेज हो गई। विशाल बुद्ध प्रतिमा समय के बुद्ध में परिवर्तित हो गई और समय के विपरीत प्रभाव का कारण बनी। आत्मा के रुकने की शक्ति सभी के शरीर से दूर होने लगी। यह दृश्य अत्यंत अद्भुत था। उनके शरीर पर लगी पाले की परतें धीरे धीरे गलने लगीं। वह समय के ताव में भी कुशल है।
क्या सचमुच कोई नहीं है जो उसे हरा सके? बहुत से लोग अवाक थे। बुद्ध शासक बहुत शक्तिशाली थे। अपने मूल स्व के प्रकट हुए बिना भी वह अजेता की सीमा तक पहले से ही इतना शक्तिशाली था। ग्रिम रीपर की भौहें तन गईं। यदि ऐसा होता तो विशाल बुद्ध वास्तव में एक अजेय अस्तित्व होता जिसमें कोई कमजोरी नहीं होती। बीमिंग यूह्यूएन कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, यह बेकार था क्योंकि उसका टाइम रिवर्सल सभी नकारात्मक प्रभावों को उलट सकता था। जब तक वे बुद्ध संप्रभु के असली शरीर को नहीं खोज पाते और उसे मार नहीं पाते, उसे अपने दाव को उजागर करने का कोई मौका नहीं देते। लेकिन अगर उन्होंने जनता पर उसका नियंत्रण नहीं तोड़ा तो उसे बलपूर्वक बाहर करना भी असंभव था। यह वास्तव में एक विरोधाभासी स्थिति थी जिसका कोई समाधान नहीं था। केवल बुद्ध सम्राट अकेले ही उनके लिए इतनी परेशानी से निपटने के लिए तैयार थे। यू चांगकोंग और चेहो अभी भी बगल से देख रहे थे। चेहो ने पहले ही अपनी ताकत साबित कर दी थी और यू चांगकोंग कोई था जिसने दो देवताओं की शक्ति को आत्मसात कर लिया था। वह केवल मजबूत होगा। अब तक उनकी असली ताकत अभी भी एक रहस्य थी। निश्चित रूप से कोई नहीं जानता था। मैं समय रोक सकता हूं, लेकिन अगर हम उसे मारना चाहते हैं तो मुझे डर है कि यह पर्याप्त नहीं है। उसे मारने के लिए हमें ठीक उसी क्षण का लाभ उठाना चाहिए जब वह पश्चिमी दुनिया की सेना के साथ विश्वास का संबंध खो देता है, और इससे पहले कि हम उसके ताव को तोड़ सकें, विशाल बुद्ध को नष्ट करने के लिए सेना में शामिल हो जाएं। संभवत यही एकमात्र समाधान है। इस समय आदित्य बोला, उसकी आवाज सबके मन में गूंज रही थी। ग्रिम रीपर की आंखें चमक उठीं। सही है, आदित्य भी समय के ताव में पारंगत था। इसके बारे में उसकी समझ अब पहले से भी गहरी होनी चाहिए। आदित्य द्वारा प्रस्तावित विचार व्यवहार्य था। मैं और सीनियर ग्रिम रीपर विशाल बुद्ध को नष्ट करने के लिए जिम्मेदार होंगे, किन युआनफेंग ने बात की। सभी ने सिर हिलाया और अपनी निगाहें आगे की ओर कर लीं। अगले क्षण सभी चोटी के पात्र अपनी दाव कलाओं को प्रकट करने लगे। एक समय के लिए हवा में शक्ति और दबाव की मात्रा बेहद चौंकाने वाली थी। चलो अभिनय करते हैं, उनके बोलने के बाद किन युआनफेंग ने सीधे हमला किया। यह विरोधी बहुत ताकतवर था, किसी को कोई झिझक महसूस नहीं हो रही थी। आदित्य ने एक संभावित समाधान सुझाया, वे इसे आजमा सकते थे। ग्रिम रीपर ने अविनाशी स्वर्ग के प्रभु पर नजर डाली और साथ ही अभिनय भी किया। कुछ समय के लिए मृत्यु ची उस क्षेत्र में व्याप्त हो गई जब मृत्यु का अवतार उसके पीछे प्रकट हुआ। एक पल में उसके सामने अंधेरे की अनगिनत मुहरें प्रकट हुईं। ये सभी मौत की मुहरें थीं और उनमें से एक अरब से अधिक थीं जो एक ही समय में उड़कर विशाल बुद्ध में समा गईं। यदि विशाल बुद्ध प्रतिमा में जीवन है तो ये मृत्यु मुहरें तुरंत ही उसकी सारी जीवन शक्ति को समाप्त कर देंगी। बूम! जब अरबों मौत की मुहरें विशालकाय बुद्ध पर पटक दी गईं, तो स्वर्ण बुद्ध का शरीर एकदम काला हो गया। अंधकार ने सुनहरी रोशनी को पूरी तरह से निगल लिया। इतना ही नहीं, विशालकाय बुद्ध के पीछे पश्चिमी स्वर्ग के बुद्ध देवताओं और पवित्र बुद्धों ने भी अपने शरीर को काला होते देखा। वे मौत की मुहरों से घिरे हुए दिखाई दे रहे थे। उसके बाद ग्रिम रीपर की प्रसिद्धि पूरे प्राचीन अमर लोकों में फैल गई। स्वाभाविक रूप से उसकी ताकत पर संदेह करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। यदि इस हमले का आफ्टरशॉक किसी साधारण देवता के संपर्क में आता तो वह देवता पहले ही कई बार मर चुका होता।
उसके पास कोई जीवन शक्ति नहीं बची होगी। मारना, गंभीर रीपर चिल्लाया। बीमिंग यूह्यूएन के हमले भी आ गए। उसने अपने सर्वोच्च दाव को प्रकट किया, जो कि ईश्वरीय स्तर के दाव के समान शक्ति के समान प्रतीत होता था। पश्चिमी दुनिया की सेना अचानक एक बार फिर रुक गई क्योंकि उनकी आत्माएँ जमी हुई थीं, फिर से बर्फ़ की मूर्तियाँ बन गईं। उन्होंने जो विश्वास प्रदान किया, वह भी लगातार कमज़ोर होता गया। दैत्य बुद्ध से निकलने वाली सुनहरी रोशनी मृत्यु क्यूई का मुकाबला करना चाहती थी। हालाँकि क्योंकि विश्वास ऊर्जा कम हो गई थी, विशाल बुद्ध की पुनर्प्राप्ति दर भी धीमी हो गई थी। समय उल्टा, उसकी आवाज़ एक बार फिर हवा में गूंज उठी। समय पलटने वाला था, लेकिन इस समय आदित्य पश्चिमी विश्व सेना के ऊपर हवाई क्षेत्र में खड़ा था। उनके ताव ने भी विस्तार किया और पूरे स्थान को घेर लिया क्योंकि उनके शरीर के भीतर समय का इरादा लगातार बाहर की ओर बहता था। उसका मांस और रक्त और उसकी दाव की हड्डी लगातार आगे बढ़ती गई क्योंकि इस अंतरिक्ष में सब कुछ रेंग कर स्थिर हो गया। विशाल बुद्ध चाहते थे कि समय उलट जाए, लेकिन उन्होंने समय को रोक दिया। इससे समय के उलटने की प्रक्रिया बेहद धीमी हो गई और धीरे धीरे रुक गई। हुआ ताइक्सू ने अपनी स्वर्गीय दाओ भ्रम कला को उजागर किया। शांत अंतरिक्ष समय में उनका ताओ पश्चिमी विश्व सेना के दिमाग में प्रवेश कर गया, उनमें से कई जाग गए। वे लोग अब पश्चिमी दुनिया के नियंत्रण में नहीं थे। उनका लक्ष्य विशाल बुद्ध को मारने से पहले पश्चिमी विश्व सेना और विशाल बुद्ध के बीच संबंध को पूरी तरह से अलग करना था। विस्फोट एक चौंकाने वाली गर्जना अचानक सुनाई दी। यह आवाज़ ग्रिम रीपर की थी। जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, विशाल बुद्ध के शरीर में विस्फोट करने वाली मौत की दाव मुहरें अकस्मात अथाह शक्ति के साथ फट गईं। ये मौत की मुहरें वास्तव में लक्ष्य के शरीर से जीवन शक्ति खींच सकती थीं और विस्फोट करना जारी रखती थीं। कुछ समय के लिए मृत्यु क्यूई वातावरण में व्याप्त हो गई। विशाल बुद्ध का शरीर पूरी तरह से काला हो गया, जैसे कोई मृत वस्तु हो। किन युआनफेंग जो लगातार हमला कर रहे थे, भी पहुँचे। नक्षत्रों से प्रकाश की अनगिनत किरणें उस पर बरसती हैं, क्योंकि उसके पीछे एक देवता का छायाचित्र प्रकट होता है। वह भी एक असीम रूप से बड़े विशाल में परिवर्तित हो गया और छह रास्तों के बल पर मुक्का मारा। प्रकाश की छह किरणें सीधे विशाल बुद्ध के शरीर में प्रवेश कर गईं। प्रकाश की छह किरणें छह ड्रैगन में परिवर्तित हो गईं, जो विशाल बुद्ध के काले शरीर को तबाह करती रहीं, जिससे विनाश हुआ। बुद्ध के शरीर पर दरारें दिखाई दी, उसके बाद टुकड़ों को या तो आकाश में ड्रैगन द्वारा खा लिया गया, दूसरे स्पेसटाइम में भेज दिया गया, या संसार में दफन कर दिया गया। विशाल बुद्ध शरीर थोड़ा थोड़ा करके उखड़ रहा था। जिस क्षण दरारें चौड़ी हुई, छह ड्रैगन के हमले और भी क्रूर हो गए क्योंकि उन्होंने सब कुछ नष्ट करने की कोशिश की। वे छह सर्वोच्च शक्तिशाली भव्य दावों में परिवर्तित हो गए जो आकाश में सब कुछ खा सकते थे। मौत की मुहरों के लगातार विस्फोट के अलावा सभी दर्शकों को केवल यह महसूस हो रहा था कि वे एक देवता के पतन को देख रहे हैं। यह दृश्य बहुत ही चौंकाने वाला था। विशालकाय बुद्ध बहुत भयानक थे। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के कई शिखर पात्रों को उन्हें हराने के लिए सेना में शामिल होना पड़ा। यदि वे सेना में शामिल नहीं होते तो शायद इस दुनिया में कोई भी विशालकाय बुद्ध का मुकाबला नहीं कर पाता। स्वाभाविक रूप से यह बुद्ध केवल पश्चिमी विश्व सेना में अनगिनत लोगों की एकत्रित आस्था से बना था। इसकी ताकत एक व्यक्ति की भी नहीं थी।
यदि शत्रु चोटी के विशेषज्ञ मौजूद नहीं होते तो दैत्य बुद्ध निश्चित रूप से जो चाहे कर सकते थे क्योंकि कोई भी उन्हें रोक नहीं सकता था। बुद्ध के टूटे हुए टुकड़े आसमान से उल्काओं की तरह गिरे, यह अज्ञात था कि वे सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के किस हिस्से में उतरेंगे। लंबे समय के बाद परम प्राचीन अमर लोकों में अन्य लोगों ने अपने सिर झुकाए और उनके चेहरे पर आश्चर्य की लकीरें थीं जब उन्होंने अंतः गिरते हुए टुकड़ों को देखा। प्रत्येक टुकड़े में मृत्यु और बौद्ध ऊर्जा के ताव से शक्ति समाहित थी। वे एक विशाल दिव्य हथियार के टूटे हुए हिस्सों की तरह लग रहे थे। कुछ टुकड़ों के कारण उनके उतरने के प्रभाव से जमीन भी अलग हो गई। लंबे समय के बाद ही उन्हें पता चला कि ये टूटे हुए टुकड़े नौ स्वर्गीय परतों में हुई एक बड़ी लड़ाई के कारण थे। इन साधारण लोगों के पास यह कल्पना करने का कोई तरीका नहीं था कि वह युद्ध कितना भयानक था। स्वाभाविक रूप से ये सभी परिणाम थे। वापस वर्तमान में विशालकाय बुद्ध बिखरने के बीच में था। छह ड्रैगन दिव्य प्रकाश की छह किरणें बन गए जो उसके शरीर से अंदर और बाहर आती जाती थीं। अंत में छह पथों के बल के बल से बुद्ध पूरी तरह से बिखर गए। सफलता किन स्वर्गीय ईश्वरीय संप्रदाय के विशेषज्ञों की आंखें तेजी से चमक उठीं। यह लड़ाई बिल्कुल भी आसान नहीं रही। विशालकाय बुद्ध बहुत शक्तिशाली और लगभग अजेय थे। उनका पक्ष अंतः विशाल बुद्ध प्रतिमा को चकनाचूर करने में सफल रहा। इस बार पश्चिमी दुनिया के गॉडकिंग खुद को दिखाने वाले हैं, है ना? यह हमारे लिए कार्य करने का समय है। यू चांगकोंग के चेहरे पर एक फीकी मुस्कान देखी जा सकती थी। उसने चे हो पर एक नजर डाली। चे हो ने सहमति में सिर हिलाया। हालांकि यू चांगकोंगल के आसपास की विभिन्न आधिपत्य शक्तियों के स्वर्गीय देवताओं ने बेहद असहज महसूस किया। पहले देवता स्तर की लड़ाई को व्यक्तिगत रूप से देखने के बाद उन सभी ने महसूस किया कि उनके वर्तमान साधना आधारों को देखते हुए वे स्पष्ट रूप से शक्ति में कुछ स्तर नीचे थे। उन्होंने लंबे समय से खुद को हेगमोनिक शक्तियों के रूप में घोषित करने के अधिकारों को खो दिया था और उनके पास सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्रों के अंतिम राजा की स्थिति के लिए संघर्ष करने की कोई योग्यता नहीं थी। भले ही उन्होंने यूचांगकोंग का अनुसरण किया, अधिक से अधिक वे केवल तोप का चारा हो सकते थे। Aditya Qin Yuanfeng, the grim reaper, यहां तक कि हुआ ताइक्सू और बेमिन युहुआंग, उनमें से कोई भी आसानी से उन सभी को नष्ट कर सकता है। यह देवता स्तर की लड़ाई उनके लिए विपत्ति हो सकती है। यू चांगकोंग आकाश में तैर गया। उसने अपने हाथ फैलाए और अपनी आंखें बंद कर लीं। ऐसा लग रहा था जैसे वह मंत्रमुग्ध हो। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों का भव्य भोज आखिरकार शुरू हो गया है। उसके मुंह से एक मादक आवाज निकली। उसके बाद नक्षत्रों से असीम सूक्ष्म प्रकाश उस पर एकत्रित हुआ। आसमान में तारे हिलते डुलते प्रतीत होते हैं, जैसे हवा में चमकीला पूर्णिमा प्रकट हुआ हो। यह चांद बहुत बड़ा था और इसकी चमक तारों के प्रकाश से भी अधिक थी। इसके अलावा यह पूर्णिमा आकार में विस्तार करती रही, धीरे धीरे हवा में नक्षत्रों को मिटाती रही। आदित्य और दूसरे ने अपना सिर झुकाया, धूमिल, ठंडे और उजाड़ चांद को घूरते हुए। यह यू चांगकोंग के इरादे से बना एक चंद्र क्षेत्र था। इतने लंबे समय तक इंतजार करने के बाद यू चांगकोंग ने आखिरकार अभिनय किया। उन्होंने विशाल बुद्ध के नष्ट होने के बाद ही कार्य किया। स्पष्ट रूप से उन्होंने यह भी महसूस किया था कि पहले के विशालकाय बुद्ध बहुत शक्तिशाली थे। यू चांगकोंग जिस शक्ति का उपयोग कर रहा था वह उसके पिछले जीवन के बजाय चंद्र देवता की थी।
गॉडकिंग गु के रूप में उनके पिछले जीवन ने उन्हें किन डैंगटियन को निगलने की अनुमति दी और उन्हें चंद्रमा भगवान की विरासत के आधे हिस्से को मिलाने की अनुमति दी, जो कि किन डांगटियन ने अपने पास मौजूद दूसरे आधे हिस्से के साथ प्राप्त किया, जिससे चंद्रमा भगवान का पूरा दाव बन गया। दिव्य समाधि में रखी गई चंद्रमा भगवान की योजनाएँ, वह अनगिनत वर्षों के बाद वापस लौटना चाहता था। किन डैंगटियन विरासत की शक्ति को पूरी तरह से नियंत्रित करने में सक्षम नहीं थे, लेकिन यू चांगकोंग डाओ गॉडकिंगु के आधार पर सबसे कुशल थे। चंद्रमा भगवान के डाओ को संयोजित करने और इसे अपने साथ एकीकृत करने में कामयाब रहे। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों का भव्य भोज अंतिम उन्माद। क्या सब तैयार हैं? यू चांगकोंग ने एक गहरी सांस ली। चांदनी का प्रकाश नीचे गिर गया, उसके नीचे असीम विशाल स्थान को ढक दिया। यह दुनिया एक चांदनी दुनिया बन गई, ऐसा लगता था कि आकाश को ढकने वाली एक धुंधली फ़िल्म है। सभी के दिलों पर एक धुंधली सी छाया पड़ती दिख रही थी। आदित्य जानता था कि वह अब केवल पश्चिमी दुनिया के बौद्ध काश्तकारों पर हमला करने पर ध्यान केंद्रित नहीं कर सकता। किंगेर और मो किंगचेंग की तरफ़ लौटते ही उसका फिगर चमक उठा। यू चांगकोंग बहुत खतरनाक थी। उसने एक बार यू चांगकोंग के मून गॉड आइज़ का अनुभव किया था, यह बेहद भयानक लगा। एक बार किसी के भीतर फंस जाने के बाद खुद को उससे बाहर निकालना बेहद मुश्किल हो जाता है। अब यू चांगकोंग की ताकत पहले से ज़्यादा मज़बूत होगी। आकाश में एक वास्तविक चंद्र देवता प्रकट हुआ। यह आकृति चंद्रमा के पीछे खड़ी थी और सर्वोच्च देवता की तरह थी। चाँद तो बस उसकी आँखों में से एक था। चांदनी उसकी निगाह थी। चीज़ें शुरू होने वाली हैं, चाँद के पीछे खड़ी आकृति ने यू चांगकोंग की आवाज़ में बात की, जिससे सभी का दिल कांप उठा। जैसे ही यू चांगकोंग की आवाज़ सुनाई दी, चांदनी की किरणें नीचे गिरी, आदित्य के साथ साथ उसके चारों ओर किन स्वर्गीय दिव्य संप्रदाय के स्वर्गीय देवताओं की ओर बहने लगीं। ये किरणें विशुद्ध रूप से चंद्रमा से प्रकाश करती हैं। उनसे बचने का कोई उपाय नहीं था। आदित्य की आँखें बदल गईं, बेहद भयानक हो गईं। उसके चारों ओर दैवीय दौड़ प्रकट हुई, जो उसके चारों ओर छाई हुई थी। रनवर्ड्स आपस में जुड़ गए, प्रकाश की एक बाधा में परिवर्तित हो गए जिसने चांदनी को अवरुद्ध कर दिया। इनके संपर्क में आने पर चांदनी की किरणें रिकोशेट हो गईं। चमकते हुए रनों में सीलन के ताव से शक्ति समाहित थी। चंद्रमा के भीतर स्वर्गीय शिकारी कुत्तों के समान कई काली आकृतियाँ पैदा हुई थीं, जो चांदनी को निगलने की कोशिश कर रही थीं। उसके बाद आदित्य ने पाया कि स्वर्गीय शिकारी कुत्ते आकार और शक्ति में बढ़ गए थे और संख्या में अंतहीन प्रतीत होने वाले उसके लिए लक्ष्य बनाना शुरू कर दिया था। उनका लक्ष्य रनों की बाधा को तोड़ना था। प्रभाव पड़ने पर स्वर्गीय कुत्तों ने सीलिंग ऊर्जा के खिलाफ भक्षण करने की शक्ति को उजागर किया, जिससे सुरक्षात्मक अवरोध छिद्रों से छलनी हो गए। ये स्वर्गीय शिकारी जानवर दाव को भस्म करने में सक्षम लग रहे थे। इसके बाद तेज़ी से सीलिंग रून्स से बना बैरियर चांदनी के माध्यम से रिसने लगा। किन युआनफेंग ने आदित्य के निर्देश पर नज़र डालते ही अपनी भौहें टेढ़ी कर ली। आसपास के लोगों की सुरक्षा की परवाह करते हुए आदित्य को लड़ना पड़ा। वह पूरी तरह से संयमित था और यह उसके लिए काफ़ी परेशानी भरा था। आकाश में चंद्रमा की ओर उड़ते ही उनकी आकृति चमक उठी। कई स्वर्गीय कुत्तों ने उसके दृष्टिकोण को भांप लिया और उसकी ओर झपट पड़े। हालाँकि उनका परिवेश छह पथों के बल से भरा हुआ था। इन छह महान दावों को किसी अन्य दाव द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता है।
स्वर्गीय शिकारी कुत्ते जो उसे दौड़ाते थे, बस राख में बिखर गए। उनके पास किन युआनफेंग को हवा में उड़ने से रोकने का कोई तरीका नहीं था। आदित्य के आसपास जो लोग उसकी रक्षा कर रहे थे, वे सभी कुछ उदास महसूस कर रहे थे। कुछ भी हो, वे अभी भी स्वर्गीय देवता थे, फिर भी वे वास्तव में अब बोझ बन गए हैं। सच तो यह है कि उन्हें कमजोर होने का दोष नहीं दिया जा सकता था, बल्कि ऐसा इसलिए था क्योंकि यू चांगकोंग अब एक देवता के शक्ति स्तर के साथ था और आदित्य को चिंता थी कि उसके दोस्तों और प्रियजनों को मार दिया जाएगा, इसलिए उसने उनकी रक्षा के लिए काम किया। हालांकि वे भी स्वर्गीय देवता थे, वे यू चांगकोंग के किसी भी हमले का सामना नहीं कर पाएंगे। यू चांगकोंग बेहद दुष्ट था। अगर उन्हें ऐसा करने का अवसर मिला तो आदित्य का मानना था कि यू चांगकोंग निश्चित रूप से उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेगा जो उसके सबसे करीबी थे। अगर वास्तव में ऐसी स्थिति होती तो निश्चित रूप से उन्हें हमेशा के लिए इसका पछतावा होता। यू चांगकोंग के अभिनय करने के बाद चे हो भी चलने लगे। जब उसने किन युआनफेंग को आकाश में पूर्णिमा की ओर उड़ते हुए देखा तो बिजली की गति से चलते हुए उसकी आकृति चमक उठी, तुरंत किन युआनफेंग के सामने उसे रोकने के लिए प्रकट हुई। उसने अपनी उंगली से प्रहार किया और एक पल बाद दिव्य हथियार आसमान से बारिश की तरह गिरने लगे, सीधे किन युआनफेंग पर निशाना साधा। किन युआनफेंग की आंखें बेहद ठंडी थीं। उसने अपनी मुट्ठी उठाई और भस्म करने का भव्य दाव उत्पन्न किया, जिसने दिव्य हथियारों को एक वैकल्पिक आयाम में फंसा दिया। तुम्हें क्या लगता है कि तुम कहाँ जा रहे हो? चेहो ठंडेपन से बोले। दैवीय शस्त्रों की अनंत तरंगे प्रकट होने से चारों ओर का क्षेत्र दीप्तिमान हो उठा। उनमें से एक में निहित हत्या पहले से ही चरम पर चौंकाने वाली थी, हवा में मंडराने वाले लाखों लोगों की तो बात ही छोड़िए। यह कैसा शानदार दृश्य था। सबसे अधिक संभावना है केवल असीमित विशाल तारों वाला आकाश उनके युद्ध क्षेत्र के लिए उपयुक्त था। यदि वे सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में जमीनी स्तर पर लड़े तो निश्चित रूप से आफ्टर शॉक्स के कारण अंतहीन जीवन समाप्त हो जाएगा। मारना, चे हो ने किन युआनफेंग पर अपनी उंगली उठाई। अराजकता से संचालित अनगिनत दिव्य अस्त्रों ने अपनी ताकत खोल दी। उनमें अनंत शक्ति थी। यदि सामान्य देवताओं को इस आक्रमण का सामना करना पड़ा तो वे निश्चित रूप से मरेंगे। हालांकि किन युआनफेंग अतुलनीय रूप से शांत थे। उसने आकाश की ओर एक ताड़ का प्रहार किया। एक पल के बाद आकाश कांप उठा, लेकिन जल्द ही फिर से शांत हो गया। अगले ही क्षण क्षेत्र में स्थान और समय विकृत हो गया क्योंकि सूर्य, तारे और चंद्रमा की स्थिति बदल गई। पूरा तारों वाला स्थान घूमता हुआ प्रतीत हो रहा था। यहां तक कि अनगिनत दैवी अस्त्रों की दिशा भी बदल रही थी, कुछ पीछे की ओर बह रहे थे जबकि अन्य अन्य आयामों के अंदर फंस गए थे। उनमें से एक भी क्यूई युआनफेंग को चोट पहुंचाने में कामयाब नहीं हुआ। जब उसने यह देखा तो चेहो की अभिव्यक्ति अविश्वसनीय रूप से ठंडी हो गई। वह खुद एक दैवीय हथियार में तब्दील हो गया और अंतरिक्ष के माध्यम से गोली मार दी, सीधे किन युआनफेंग के सामने आया और उसे करीबी मुकाबले में उलझा दिया।
शायद दुनिया में किसी के पास उनके जैसा सख्त शरीर नहीं था। उनका असली रूप परम दिव्य अस्त्र था जो स्वर्ग और पृथ्वी से सौभाग्य को जब्त करने के बाद बनाया गया था। किन युआनफेंग ने जवाबी हमला किया, वास्तव में चे हो के खिलाफ सीधे संघर्ष करने के लिए मांस और खून के अपने शरीर का उपयोग किया। उसने छह मार्गों के बल को अपनी मुट्ठी में भर लिया, जिससे वे अविनाशी और सर्वोच्च विनाश के लिए सक्षम हो गए। इनके टकराने के वक्त आसमान भी कांप उठा था। आसपास के स्थान में दरारें दिखाई देने लगीं। यह दृश्य अत्यंत भयानक था। यू चांगकोंग ने आदित्य की ओर अपनी निगाहें फेरने से पहले यहाँ युद्ध पर एक नजर डाली। उसके चेहरे पर एक कुटिल मुस्कान आ गई, जिसके बारे में बोलते हुए मुझे वास्तव में आपके पिता को धन्यवाद देना चाहिए। वह कब्र का रखवाला था और मैं वह व्यक्ति बन गया जिसे दिव्य समाधि में सब कुछ विरासत में मिला। अपना आभार प्रकट करने के लिए मैं तुम दोनों को खा जाऊंगा, तुम दोनों को मेरा एक हिस्सा बनने की अनुमति देगा। इस प्रकार यदि तुम दोनों मर भी जाओ तो भी तुम मेरे द्वारा सदा जीवित रहोगे। यू चांगकोंग, हालांकि आपने दूसरा जीवन जिया है, फिर भी आप अपना भाग्य नहीं बदल पाएंगे। वर्चस्व के इस युद्ध में अभी या बाद में आप अभी भी नष्ट हो जाएंगे। आदित्य ने अपना सिर झुकाया और यू चांगकोंग को देखा। उसकी आंखें सुनहरी हो गईं, अत्यंत भयानक हो गईं। यू चांगकोंग ने बिना किसी डर के अपनी निगाहें मिलाते हुए सीधे उसे देखा। आदित्य चंद्रदेव की आंखों की शक्ति को महसूस कर सकता था। ऐसा लगा जैसे वह भ्रम की अंतहीन परतों से गिर रहा हो। हालांकि यू चांगकोंग ने भी आदित्य की आंखों की ताकत को महसूस किया। उसने एक अजीब दुनिया में भी प्रवेश किया जहां वह और आदित्य एक दूसरे के इतने करीब लग रहे थे, फिर भी दुनिया अलग थी। ऐसा लगा जैसे वह एक ऐसी दुनिया में थे जहां अंतरिक्ष और समय के नियम विकृत थे। यह कौन सी दुनिया है? यू चांगकोंग ने मुस्कुराते हुए पूछा। मेरे इरादे से गठित स्पेसटाइम वाली दुनिया। यहाँ फंसे लोग कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे। आज की लड़ाई के लिए हम में से केवल एक ही बचेगा। आदित्य की आवाज ठंडी थी। आदित्य को घूरते हुए यू चांगकोंग मुस्कुराया। मैंने सोचा था कि मेरे चंद्रमा भगवान की आंखों की शक्ति बेजोड़ थी। मुझे उम्मीद नहीं थी कि जब मैं आपके साथ गजलों का मिलान करूंगा तो मैं वास्तव में आपकी रचना के एक स्थान में प्रवेश करूंगा। इसमें बौद्ध ऊर्जा भी समाहित है, है ना? जैसा कि मुझसे यू चांगकोंग के प्रतिद्वंदी से अपेक्षा की गई थी। मैं प्रत्याशा के साथ अधिक से अधिक उत्साहित हो रहा हूं। तुम्हें खाकर मैं और कितना बलवान हो जाऊंगा। जैसे ही उनके कंठ का स्वर क्षीण हुआ, एक चंद्रदेव इस लोक में प्रकट हुए। भयानक चंद्रमा भगवान की आंखें सीधे आदित्य पर टिकी थीं। बुद्धमार्ग शांति और सच्चाई की बात करता है। आपके भ्रम मुझ पर उतना प्रभावी नहीं होंगे, आदित्य ने जवाब दिया। यदि उसकी साधना का आधार कमजोर था तो वह मून गॉड आईज द्वारा डाले गए भ्रम में फंस सकता था, लेकिन अपनी वर्तमान शक्ति को देखते हुए वह मून गॉड आईज की शक्ति का विरोध करने में सक्षम था। चंद्रमा भगवान मेरे पिछले जन्म में मेरे समान प्रसिद्धि के देवता थे। उसकी क्षमताएं इतनी सरल कैसे हो सकती हैं जितनी आप कल्पना करते हैं? यू चांगकोंग ठंडी हंसी। चांदनी की किरणें आदित्य पर उतरी, अन्य सभी दासों को बुझाना चाहती थीं।
आदित्य से निकलने वाला पवित्र प्रकाश थोड़ा थोड़ा करके कमज़ोर हो गया। उसके बाद आकाश में असंख्य पूर्ण चंद्रमाओं ने अपनी छाया नीचे डाली, वे आदित्य को ढकने और भस्म करने की इच्छा रखते थे। आदित्य ने हाथ उठाकर जवाबी हमला किया। एक पल में स्पेसटाइम तलवार के इरादे के अरबों किस्में चंद्रमाओं को भेदते हुए निकली। हालाँकि चीज़ें अभी तक समाप्त नहीं हुई थीं। आकाश में चंद्रमाओं की संख्या में वृद्धि होती चली गई, वे अनंत प्रतीत होने लगे। उन चंद्रमाओं द्वारा गिराया गया छायामय प्रकाश आदित्य के आसपास के अंतरिक्ष में उतरा। इस समय हवा में स्पेसटाइम तलवार के इरादे सुस्त लग रहे थे क्योंकि वे धीरे धीरे फैल गए थे। दाव बुझाने आदित्य चुपचाप सोचता रहा। चंद्रमा भगवान की पूरी शक्ति एक विशाल और अत्यधिक शक्तिशाली भ्रम क्षेत्र बनाने के लिए एक असीम विशाल स्थान को ढकने के लिए चांदनी को नीचे गिराने में सक्षम होने के अलावा यह दुनिया में सभी दासों को बुझाने के लिए अपनी छाया डालने वाली थी। इन दोनों क्षमताओं के संयोजन ने चंद्रमा को इतना शक्तिशाली बना दिया था। उनकी एक नज़र पूरी दुनिया को एक भ्रम में इतना डूबा सकती है कि उन्हें विश्वास हो गया कि वे जिस भ्रम में जी रहे थे, वह वास्तविकता थी। जहाँ तक आदित्य से निकलने वाले दांव के विभिन्न स्रोतों की बात है, चंद्रमा की छायादार काली चमक के तहत सब कुछ बुझ गया था। उसके आसपास का क्षेत्र ऐसा क्षेत्र बन गया जहाँ किसी भी दाव को रहने की अनुमति नहीं थी, यहाँ कोई कानून नहीं था। उन्होंने समय को रोकने के लिए अपने स्पेसटाइम दाव को सक्रिय किया, लेकिन सब कुछ बेकार था। जब चंद्रमा की काली चमक उस पर हावी हो गई तो उसका अंतरिक्ष समय का दाव बुझ गया। यह ऐसा था जैसे कोई दाउस नहीं था, यह चांदनी नष्ट करने में सक्षम नहीं थी। हालाँकि बाहरी दुनिया के दृष्टिकोण से आदित्य और यू चांगकोंग जो काफ़ी संघर्ष कर रहे थे, बिल्कुल भी नहीं हिले। वे मूर्तियों की तरह स्थिर खड़े थे और एक दूसरे को सीधे देख रहे थे। हालाँकि उनके आसपास के सभी लोग समझ गए थे कि उन दोनों ने लड़ाई के लिए एक अलग तरह के आयाम में प्रवेश किया होगा। बस इतना था कि वे इसे देख नहीं पाए थे। ऐसी लड़ाई निश्चय ही अत्यंत भयानक होगी। चलो उसके असली शरीर पर हमला करते हैं। यू चांगकोंग के आसपास की विभिन्न आधिपत्य शक्तियों के विशेषज्ञों ने बात की और सीधे आदित्य की ओर उड़े। जब तक वे यहाँ बाहरी दुनिया में मौजूद आदित्य के शरीर को परेशान करते थे, वह उस आयाम में नकारात्मक रूप से प्रभावित होता जहाँ वह यू चांगकोंग के खिलाफ मानसिक लड़ाई लड़ रहा था। यह लड़ाई बहुत खतरनाक थी। यदि उनमें से कोई भी थोड़ा सा भी लापरवाह होता तो उसे निश्चित रूप से यहीं स्वर्ग की तिजोरी में दफनाया जाता। इसलिए उन्हें जीत की उम्मीद थी। यदि वे स्वर्ग के तिजोरी के नियंत्रक आदित्य को पहले मार सकते हैं तो विरोध करने वाले अन्य लोग बिना किसी नींद के ढीली रेत के ढेर बन जाएँगे। हालाँकि आदित्य के आसपास के लोग उन्हें कैसे सफल होने दे सकते थे? इससे पहले वे सभी अपनी रक्षा के लिए आदित्य की आवश्यकता के बारे में कुछ हद तक भद्दे महसूस करते थे। अब जब वे आदित्य की मदद के लिए कुछ कर सकते थे तो उन्होंने स्वाभाविक रूप से मौके का फ़ायदा उठाया और इन आक्रमणकारियों को मारना चाहते थे, सीधे हमलावरों की ओर उड़े। जिस व्यक्ति को वे सबसे ज़्यादा मारना चाहते थे, वह कोई और नहीं बल्कि यू चांगकोंग था। इस आदमी की दुष्टता आसमान में उठी। वह स्वयं पाप के अवतार जैसा था। उसे मरना पड़ा। दोनों पक्षों की सेनाएँ आपस में भिड़ गईं।
जून मेंगचेन और लिटिल रास्कल सबसे शक्तिशाली लोगों में से थे और उन्होंने अराजक लड़ाई में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। उसी समय दूसरे युद्ध के मैदान में ग्रिम रीपर और बेमिंग योहुआम ने लापरवाह होने की हिम्मत नहीं की। यद्यपि वे सेना में शामिल हो गए और विशाल बुद्ध प्रतिमा को नष्ट कर दिया, बुद्ध सम्राट ने अभी तक स्वयं को प्रकट नहीं किया है। वह निस्संदेह एक अत्यंत खतरनाक अस्तित्व था। बीमिंग यूह्यूएन ने पश्चिमी विश्व सेना पर शक्तिशाली आत्मा के हमलों का उपयोग करना जारी रखा, जिससे उनकी आत्माएँ ठंडी हो गईं। हुआ ताइक्सू ने उन्हें जगाने की कोशिश की। ग्रिम रीपर ने स्थिति की सावधानी पूर्वक जाँच की। कोई नहीं जानता था कि भगवान बुद्ध कहाँ छिपे थे। उसे यथासंभव सावधान रहना था। आप सब ऐसा करने का क्या मतलब है? एक आवाज़ ने आह भरी, मानो शून्य से निकली हो। सामान्य स्थिति पहले से ही तय है। दुनिया में बहुत सारे जीवन की खातिर मेरे बौद्ध संप्रदाय को स्वर्ग की तिजोरी पर कब्जा करना होगा, चाहे कुछ भी हो। कितने घमंड भरे शब्द हैं। यदि आपका बौद्ध पंथ इतना शक्तिशाली है तो आप अभी भी इधर उधर क्यों छिप रहे हैं और छाया में छिपे हुए हैं? चूँकि आप बाहर नहीं आना चाहते हैं, मैं पहले आपके पश्चिमी स्वर्ग से सभी काश्तकारों को नष्ट कर दूँगा। ग्रिम रीपर ने ठंडेपन से बात की क्योंकि उसने पश्चिमी सेना का नेतृत्व करने वाले लोगों की ओर अपनी निगाहें घुमाईं। उसके हाथ की एक लहर के साथ मौत का ताड़ प्रकट हुआ, सीधे उसके निशाने पर दिलों को पकड़ लिया। पश्चिमी दुनिया की सेना के सामान्य बुद्ध भगवान और पवित्र बुद्धों ने महसूस किया कि उनका दिल रुक गया है क्योंकि उन्हें सांस लेने में तकलीफ़ महसूस हो रही थी। मैं हमेशा सादे दृष्टि में रहा हूँ। यह सिर्फ़ इतना है कि आप यह नहीं जानते हैं। एक अलौकिक आवाज़ निकली। इस समय पश्चिमी सेना से एक आंकड़ा चला गया। इस आकृति ने अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया था और एक पल बाद में असीम सुनहरी रोशनी उससे निकली, जिससे चारों ओर रोशनी फैल गई। मौत की हथेली के कारण होने वाला दबाव सीधे तौर पर छिन्न भिन्न हो गया। मरना गंभीर रीपर ने एक नज़र डाली, उसकी आँखों से मौत के भाले निकले, सीधे उस व्यक्ति को भेदते हुए। उसके बाद एक जोरदार उछाल आया क्योंकि वह आकृति सीधे नष्ट हो गई, धूल में बदल गई। जब आप सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों की विभिन्न आधिपत्य शक्तियों में अपना रास्ता मारते हैं तो खून की नदियाँ बहती हैं और आप पाप से पूरी तरह से कलंकित हो जाते हैं। अब क्या आप अपने अतीत के पदचिन्हों को दोहराना चाहते हैं? आकाशवाणी एक बार फिर गूंज उठी। एक बेहद साधारण सा दिखने वाला भिक्षु हुआ ताइक्सू और बेमिंग युहुआंग के नियंत्रण से मुक्त हो गया और बाहर चला गया। ग्रिम रीपर ने बस एक और नज़र डाली और वह आकृति निर्जीव रूप से गिर गई। यह सहज लग रहा था। एक तीसरा व्यक्ति बाहर चला गया। ऐसा लगता था कि अनगिनत पश्चिमी लकड़ी सेना के बीच कोई भी बुद्ध सम्राट हो सकता है। वह हर जगह था और वास्तव में अपने अधीन लोगों के जीवन को नियंत्रित कर सकता था। ग्रिम रीपर की आँखों में हत्या का इरादा भयानक रूप से टिमटिमा गया। लेकिन वह जानता था कि जब तक वह पश्चिमी सेना में सभी को नहीं मारेगा, तब तक वह दूसरी पार्टी को कभी नहीं मार पाएगा। मैं अपने साथ कुछ पुराने दोस्तों को भी यहाँ लाया था, जिससे वे हर चीज़ की गवाही दे सकें, तीसरी आकृति धीरे से बोली। बौद्ध मंत्रों की ध्वनियाँ हवा में भर गईं और उसके बाद बुद्ध साधकों पर पाले की परतें जैसे ही वे मंत्रोच्चार में शामिल हुईं, पिघल गईं। कुछ क्षण बाद एक मायावी आकृति धीरे धीरे प्रकट हुई, जो देदीप्यमान प्रकाश से विकीर्ण हो रही थी, आसपास के स्थान को रोशन कर रही थी।
यह आकृति रूप में अत्यंत विशाल थी। उसने आकाश को मिटा दिया और एक विशाल जानवर था जिसने एक भावना या अतुलनीय जागृति का उत्सर्जन किया, जैसे वह सभी जानवरों का राजा था। उसने ऐसी गर्जना की जिसने नौ आकाशों को हिला दिया। तारकीय अंतरिक्ष कांपने लगा, जिससे वहां लड़ने वाले देवताओं की नजर ऊपर उठ गई। उसके बाद लिटिल रास्कल को भी कुछ आभास हुआ। उसने अपने सिर को पीछे फेंक दिया और जब वह इस युद्ध के मैदान की ओर उड़ना शुरू कर रहा था, जहां ग्रिम रीपर था, हवा में विशाल जानवर को घूरते हुए उसने अपना सिर पीछे फेंक दिया। गॉडकिंग उजाड़ अविनाशी स्वर्ग के मायावी रूप भगवान बोले, यह विशालकाय जानवर और कोई नहीं बल्कि स्वर्ग को खा जाने वाला जानवर था। इसके बारे में क्या ख्याल है? क्या आप सब हैरान हैं? क्या यह अच्छा नहीं है कि आप अपने एक पुराने मित्र से मिल सकते हैं? नीचे बुद्ध कल्टीवेटर बोला। उसके बाद गॉड किंग डिसोलेट के बगल में भयानक शैतानी से भरी तारों की रोशनी एक साथ इकट्ठी हो सकती है। शैतान क्यूई के एक भयानक तूफान में परिवर्तित हो सकती है, क्योंकि एक और आकृति भीतर दिखाई देती है। यह आकृति तेजी से शारीरिक रूप से बढ़ी और अंत में एक विशाल आकृति में परिवर्तित हो गई जिसका शरीर पूरी तरह से काला था। उनकी आंखों में अत्याचारी आभा अतुलनीय थी। एक ही दृष्टि से ऐसा जान पड़ता था कि वह इस संसार का स्वामी है। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में सब कुछ उसके पैरों के नीचे झुकना पड़ा। यह शैतानी आकृति बहुत भयानक थी। यह पूरी दुनिया के परम शैतान भगवान की तरह थी। जब वह प्रकट हुआ तो स्वर्ग तिजोरी के कई विशेषज्ञों के भाव जम गए। फिर भी एक और देवता प्रकट हुए। आठ प्राचीन देवताओं के शैतान भी वास्तव में बाहर आ गए थे। Grand devil lord grim reaper उस शैतानी आकृति को घूरता रहा। आठ देवताओं में बुद्ध, शैतान, राक्षस और देवता थे। पश्चिमी दुनिया के बुद्ध सार्वभौम और ग्रैंड डेविल लॉर्ड ऐसे अस्तित्व थे जो शुरू से ही एक दूसरे के विरोध में थे। एक बुद्ध था, दूसरा शैतान। हालांकि इस समय बुद्ध सम्राट वास्तव में ग्रैंड डेविल लॉर्ड को बुलाने में कामयाब रहे। उसी समय उसने स्वर्ग को भक्षण करने वाले दानव देवता को भी बुलाया और वह आठों में से सबसे नीच और सबसे दुष्ट देवता गॉडकिंग के साथ सेना में शामिल हो गया। क्या वह वास्तव में अब भी बुद्ध था? सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के सभी विशेषज्ञों के दिलों में पश्चिमी स्वर्ग को अब बौद्ध धर्म का स्थान नहीं कहा जा सकता है। इसे झूठे बुद्धों का स्थान कहना अधिक उपयुक्त होगा। छोटा बदमाश भाग गया। वह आकाश में विशाल जानवर पर दहाड़ रहा था। हालांकि वह विशाल स्वर्ग भक्षण करने वाला जानवर बस ठंडेपन से उसे घूर रहा था, जिससे लिटिल रास्कल बेहद दुखी महसूस कर रहा था। वह समझ सकता था कि यह विशालकाय जानवर कोई और नहीं बल्कि उसका पिता था। बौद्ध संप्रदाय में पुनर्जन्म बुद्ध हैं जो पुनर्जन्म के दांव में कुशल हैं। इस दांव की प्रकृति दुष्ट है, दूसरों के शरीर को जब्त करने में कोई अंतर नहीं है। बुद्ध सम्राट के रूप में जो बुद्ध पथ की सभी कलाओं और तकनीकों में कुशल हैं, आपने वास्तव में दो महान देवताओं के शरीरों को जब्त किया था। कितना क्रूर तरीका है। क्या आपके पास अब भी कोई चेहरा बचा है जो दावा करे कि आप बुद्ध हैं?
उस समय मैं पश्चिमी स्वर्ग के दर्शन से सहमत नहीं था क्योंकि मैंने इन सभी को देखा है। पश्चिमी स्वर्ग इस दुनिया में मौजूद नहीं होना चाहिए। यह केवल दुनिया के लोगों के लिए परेशानी लाने का काम करेगा। हुआ ताइक्सू ने आह भरी। उसने पहले से ही अपने अतीत की यादों को जगाया है और बौद्ध संप्रदाय के बारे में बहुत कुछ जानता है। अब जब उन्होंने व्यक्तिगत रूप से पश्चिमी विश्व सेना के आक्रमण को देखा तो उन्होंने पश्चिमी स्वर्ग के असली चेहरे को पूरी तरह से स्पष्ट रूप से देख लिया था। तथाकथित बुद्ध सम्राट केवल एक मुखौटा थे, उनका वास्तविक स्वरूप एक दुष्ट शैतान का था। सच्चे बुद्ध दयालुता के कार्य करेंगे और दुनिया को पीड़ा से मुक्ति दिलाएँगे। सदाचार और दयालुता के कार्य करके वे पुण्य अर्जित करेंगे और जो शैतान के मार्ग पर गिर गए हैं, उन्हें परिवर्तित कर देंगे। वे दुनिया के लोगों के विश्वास को अपने उद्देश्यों के लिए इकट्ठा करके नहीं लूटेंगे। मजबूत होने की खातिर आपने कुछ भी त्याग करने से गुरेज नहीं किया। और यह भी ठीक इसी वजह से था कि पश्चिम में उस वर्तमान स्थान ने खुद को पश्चिमी स्वर्ग के रूप में नाम देने का साहस किया। अतीत में पश्चिमी दुनिया के बौद्ध संप्रदाय की सच्ची पवित्र भूमि को धर्मनिरपेक्ष दुनिया ने दूषित कर दिया था, जिसके कारण यह वर्तमान पश्चिमी स्वर्ग बन गया। द ग्रिम रीपर ने बात की। हुआ ताइक्सू ने सिर हिलाया, अपने दिल में वर्तमान पश्चिमी स्वर्ग को नष्ट करने के लिए एक तीव्र जुनून महसूस कर रहा था, जिससे पश्चिमी दुनिया को अच्छाई और दया के अपने मूल मार्ग पर वापस जाने की अनुमति मिली। भव्य दानव भगवान और स्वर्ग भक्षण करने वाले दानव भगवान ने ठंडेपन से आगे देखा, उनकी आँखें तिरस्कार से टिमटिमा उठीं। ग्रैंड डेविल लॉर्ड की शैतानी ताकत ने तारों वाले स्थान को घेरना शुरू कर दिया, जो पीछे की ओर पश्चिमी विश्व सेना की ओर बह रहा था। एक पल में बुद्ध और शैतान आपस में बदल गए। बौद्ध काश्तकारों की पूरी सेना ने शैतानी मंशा बिखेरना शुरू कर दिया। उनके भाग्य अब महान शैतान भगवान के साथ जुड़े हुए लग रहे थे। यह भाग्य के ताव का उपयोग है। उसने इन सभी लोगों के भाग्य को अपने साथ जोड़ा। ग्रैंड डेविल लॉर्ड अब बुद्ध संप्रभु के लिए एक प्रतिस्थापन निकाय बन गया है। हुआ ताइक्सू के हाव भाव देखने में बेहद भद्दे थे। बुद्ध शासक भाग्य के ताव की साधना करते हैं। वह कुछ समय पहले ग्रैंड डेविल लॉर्ड को वश में करने में कामयाब रहा होगा और उस पर इसका इस्तेमाल किया होगा। अब इन सभी को निरंकुश तरीके से प्रदर्शित किया जा रहा था। ग्रैंड डेविल लॉर्ड ने हुआ ताइक्सू पर नजर डाली और अपने हाथ से पकड़ लिया। इस पल में हुआ ताइक्सू ने महसूस किया कि उसका भाग्य छीन लिया गया है और वह ग्रैंड डेविल लॉर्ड के नियंत्रण में आ गया। जैसे ही उन्होंने अपनी रचना के संसार के चक्र में प्रवेश किया, उनके शरीर से संसार प्रकाश विकीर्ण हो गया। तभी वह भाग्य के हमले से बचने में सफल रहा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इस लड़ाई के लिए आपकी तैयारी इतनी गहन होगी, ग्रिम रीपर ने आह भरी। वह थोड़ा असहाय महसूस कर रहा था। बुद्ध शासक बहुत शक्तिशाली थे। उसने कई वर्षों तक तैयारी की थी और वह संपूर्ण सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों पर विजय प्राप्त करने से पहले एक ही लड़ाई के साथ हेवन वॉल्ट लेना चाहता था। यदि यह इस तथ्य के लिए नहीं था कि उनके पास कई शक्तिशाली विशेषज्ञ थे तो वे लंबे समय तक बुद्ध सम्राट से हार गए होते। यह स्वर्ग द्वारा भाग्य का फरमान है।
वह तिथि जहाँ सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के अंतिम राजा का पहले से ही ताज है, वह दूर नहीं है। ग्रैंड डेविल लॉर्ड ने ठंडेपन से बात की। उसकी हथेली ग्रिम रीपर की ओर चली गई। इस ताड़ के हमले से ऐसा लग रहा था जैसे इसमें कोई दाव नहीं है। हालाँकि वह ताड़ का प्रहार ही दाव था। ग्रैंड डेविल लॉर्ड सभी शैतानों का समग्र आधिपत्य था। एक बार दुनिया के सभी शैतानों ने उनकी पूजा की, उन्हें सभी शैतान दासों का वैध स्रोत माना। वह स्वयं दाव शैतानों का दाव था। इस ताड़ के प्रहार में असीम कानून था जो सभी दाव कलाओं को दबा सकता था। यह सीधे ग्रिम रीपर की ओर जा गिरा। इस समय ग्रिम रीपर के पीछे एक विशाल देवत्व प्रकट हुआ। मृत्यु के देवता, इसका विशाल शरीर अनगिनत मौत की मुहरों से भरा हुआ था, जो अपनी हथेली में एक साथ मिलकर बड़े शैतान भगवान की ओर पटकते हुए क्रूरता से फूट पड़ा। उनकी हथेलियाँ उसी क्षण टकरा गईं। जुड़ी हुई मौत की मुहरों की शक्ति उसी क्षण भड़क उठी, जिससे मौत की क्यूई ने सब कुछ निगल लिया। फिर भी शैतान हथेली की छाप बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं हुई थी। डेविल पाम स्ट्राइक के भीतर समाहित असीम कानून मौत की मुहरों की शक्ति को नष्ट करना जारी रखता है। उसके बाद शक्ति का एक उछाल जो सब कुछ नष्ट कर सकता था, ग्रिम रीपर के शरीर में घुस गया, जिससे वह दर्द से कराहने लगा क्योंकि वह विस्फोटक गति से पीछे हट गया। उसके शरीर के भीतर लगातार विस्फोट होते रहे, जिससे रक्तरंजित छिद्र बन गए। यह बेहद भयानक था। यदि उसका साधना आधार पर्याप्त ऊँचा न होता तो वह पहले ही मर चुका होता। ग्रैंड डेविल लॉर्ड का विशाल शरीर स्थूल रूप से वहाँ खड़ा रहा, एक विशाल शक्ति को बाहर निकालता रहा जैसे वह एक शाश्वत अस्तित्व था। उसके पीछे कई आकृतियाँ सीधे मृत्युची से आच्छादित थीं और ज़मीन पर गिर गईं। संभवतः उनके हज़ारों अनुयायी थे जो ग्रिम रीपर की मौत की मुहरों के साथ साथ ग्रैंड डेविल लॉर्ड के हमले के बाद के झटकों के नीचे मारे गए थे। उनके भाग्य को ग्रैंड डेविल लॉर्ड द्वारा नियंत्रित किया गया था, जो उनके साथ जुड़ा हुआ था। यह किसी काम का नहीं। हालात पहले जैसे ही हैं। जब तक हम इस पूरी सेना को नहीं मारेंगे, तब तक हम इसे नहीं मार पाएँगे। हुआ ताइक्सू ग्रैंड डेविल लॉर्ड को घूरते हुए दिखाई दिया। यह वास्तव में एक दुष्ट शैतान था। यह भगवान बुद्ध के असली चेहरे की तरह अधिक था। उन्होंने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए दुनिया के असंख्य जीवन का उपयोग करने में कोई आपत्ति नहीं की। ग्रिम रीपर के हमलों को उस पर उतरना चाहिए था, लेकिन हमले की शक्ति को उसके पीछे पश्चिमी विश्व सेना में स्थानांतरित कर दिया गया, जिससे पश्चिमी सेना के हज़ारों विशेषज्ञ मारे गए। ग्रिम रीपर के हमले जितने मज़बूत होंगे, उतने ही अधिक हताहत होंगे। एक अन्य युद्ध के मैदान में लिटिल रास्कल का शरीर गॉडकिंग वीरान की ओर बढ़ा। स्वर्ग को भस्म करने वाले दैत्य देव ने उसकी ओर देखा। उसके बाद वह छोटे बदमाश को पकड़ना चाहता था, तेज पंजे से बाहर निकला। पिता नन्हे बदमाश ने पुकारा। सावधान, वह अब तुम्हारे पिता नहीं है, हुआ ताइक्सू चिल्लाया। विशालकाय पंजा पहले से ही लिटिल रास्कल के ऊपर आ चुका है। अगले ही पल एक भयानक विनाशकारी भंवर दिखाई दिया, सीधे लिटिल रास्कल के विशाल शरीर पर लक्षित उसे ब्लैक होल में निगलना चाहता था।
गर्जन नन्हे बदमाश ने धरती को चकनाचूर कर देने वाली दहाड़ मारी। उसका शरीर भंवर से ढका हुआ था और उसे धीरे धीरे अंदर खींचा जा रहा था। वह अतुलनीय रूप से निराश था क्योंकि उसका दिल मृत राख की तरह था। उसकी आंखों से आंसू बह निकले, उसकी टकटकी बर्फीली ठंडी थी क्योंकि वह चीखता रहा। उसके शरीर का विस्तार होता रहा, लेकिन वह कितना भी बड़ा क्यों न हो गया हो, ब्लैक होल की तरह दिखने वाला भस्म करने वाला भंवर अभी भी उसे अंदर खींच रहा था। लिटिल रास्कल के शरीर पर फर दैवीय हथियारों की तरह था, अतुलनीय रूप से तेज। वे सीधे उसके शरीर से निकलकर ब्लैक होल में जा गिरे। हालांकि फर के ये धागे जो कुछ भी घुस सकते थे वास्तव में चुपचाप ब्लैक होल में गायब हो गए। गॉड किंग डेसोलेट को हेवन डिवायरिंग गॉड किंग के रूप में जाना जाता था। वह स्वर्गीय दाओस और दुनिया की हर चीज को खा सकता था। स्वाभाविक रूप से उसके लिए कोई समस्या नहीं थी कि वह दैवीय हथियारों के समान फर के रेशों को खा जाए। इस समय गॉड किंग डेसोलेट के सामने एक आकृति उभरी। बेमिंग युहुआंग साथ ही साथ अविनाशी स्वर्ग के भगवान की भ्रामक आकृति मदद के लिए दौड़ पड़ी। अविनाशी स्वर्ग के भगवान ने अविनाशी दिव्य आरेखों को प्रकट करना शुरू किया जिसमें स्वर्ग और पृथ्वी के गहन रहस्य शामिल थे। ये आरेख अविनाशी स्वर्ग के भगवान की समझ के अनगिनत वर्षों से बने हैं। उसने उन्हें डाव आरेखों में बदल दिया जो उसके मायावी शरीर का हिस्सा था। ये आरेख तारों के प्रकाश के अनगिनत बिंदुओं के संयोजन से बने हैं। प्रत्येक प्रकाश बिंदु भी एक स्वतंत्र दैवीय शिलालेख के समान प्रतीत होता था। इस समय तारों के प्रकाश के ये अनगिनत बिंदु बेमिन योहुआंग की ओर प्रवाहित हुए। जब उसने अपना जेड जैसा हाथ उठाया और गॉडकिंग डेसोलेट की ओर इशारा किया तो डायग्राम आपस में जुड़कर एक हो गए और गॉडकिंग डेसोलेट के शरीर पर ठीक वैसा ही डाओ डायग्राम दिखाई देने लगा। इस समय इस शरीर की संरचना उसके लिए अतुलनीय रूप से स्पष्ट थी। तारों की रोशनी के अनगिनत बिंदु स्पष्ट रूप से गॉडकिंग डेसोलेट के शरीर के हर हिस्से को इंगित करते हैं। बेमिन योहुआंग ने अपना हाथ हिलाया। इस समय समय रुका हुआ लग रहा था। विशाल शरीर से एक भ्रामक आकृति छिल गई थी। उसी समय दाव आरेख ने गॉडकिंग उजाड़ के विशाल शरीर को उन्मादी रूप से नष्ट करना शुरू कर दिया। गॉडकिंग डिसोलेट लिटिल रास्कल की ज्यादा परवाह नहीं कर सकता था। उसने अपना पंजा चबाया और गुस्से में दहाड़ते हुए लिटिल रास्कल को उड़ते हुए भेजा। दाव आरेख थोड़ा थोड़ा करके गायब हो गया, उसके शरीर से निकलने वाले भक्षण के नियमों से भस्म हो गया। बीमिंग युहुआंग को भी उम्मीद नहीं थी कि उसका एक भी हमला अतीत के एक देवता को मार सकता है। लिटिल रास्कल पर नजर डालते ही वह तुरंत पीछे हट गई और अपनी मूल स्थिति में लौट आई। क्या आपने स्पष्ट रूप से देखा है? यह अब तुम्हारे पिता की आत्मा नहीं है। बेमिंग युहुआंग की आवाज निकली। इससे पहले विशाल जानवर की आत्मा छिल गई थी। वह आत्मा जो एक विशाल जानवर की आत्मा होनी चाहिए, वास्तव में वह एक मानवाकार की आकृति थी। स्पष्ट रूप से गॉडकिंग डिसोलेट पहले ही मर चुका है। उसका शरीर अब बुद्ध संप्रभु द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली कठपुतली मात्र था। नन्हे साले की आंखों से आंसू की बड़ी बड़ी बूंदें बहने लगीं। उसने स्वाभाविक रूप से देखा। यह दैत्याकार पशु जिसका ठीक वैसा ही रूप है जैसा कि वह था, किसी अन्य व्यक्ति की आत्मा द्वारा नियंत्रित किया गया था।
यह अब उसके पिता नहीं थे। आपके मरने के बाद आप वास्तव में अपनी ऊर्जा के एक हिस्से को सील करने में कामयाब रहे और इसे जारी करने के लिए दूसरों के हाथ का इस्तेमाल किया। दुनिया के लोगों द्वारा पूजे जाने वाले प्राचीन अजुरे रहस्यवादी के सच्चे सर्वोच्च स्वामी की अपेक्षा के अनुसार अविनाशी स्वर्ग के भगवान हैं। अतीत में आपके द्वारा चोटिल होने का मुझे कोई अफसोस नहीं है। इस समय महान शैतान यहोवा बोला। गॉड किंग डिसोलेट और ग्रैंड डेविल लॉर्ड दोनों ही प्राचीन देवता थे, लेकिन ऐसा लगता था कि ग्रैंड डेविल लॉर्ड सीधे बुद्ध सॉवरेन के पास थे। वह भाग्य संबंधी ताओ कलाओं की शक्ति को भी उजागर कर सकता था और स्पष्ट रूप से स्वर्गभक्षण करने वाले दानव भगवान की तुलना में अधिक मज़बूत था। आखिरकार गॉड किंग डेसोलेट अब एक कठपुतली के अलावा कुछ नहीं था और उसके पीछे अभी भी पश्चिमी विश्व सेना द्वारा ऊर्जा सुदृढ़ीकरण का समर्थन था। लेकिन आज मुझे रोकने वाला कोई नहीं होगा, ग्रैंड डेविल लॉर्ड ने ठंडेपन से बात की। उसके बाद हथियारों के जोड़े प्रकट हुए। ग्रैंड डेविल लॉर्ड के पास अचानक तीन सिर और छह भुजाएँ थीं, जिससे लोगों को लगा कि वे तीन ग्रैंड डेविल लॉर्ड्स के खिलाफ लड़ रहे हैं। फिर उसने हमला करना शुरू किया। डेविल पाम स्ट्राइक ने आकाश को ढक लिया, ग्रिम रिपर की ओर धमाका करते हुए, जबकि इम्पेरिशेबल हेवन लॉर्ड और हुआ ताइक्सू बचाव करने की कोशिश करते हुए बाहर निकल आए। इस समय समय रुका हुआ लग रहा था, तारों वाली जगह खामोश हो गई। ग्रैंड डेविल लॉर्ड ने यहाँ समय को स्थिर करने के लिए स्पेसटाइम के ताव का इस्तेमाल किया। केवल उसकी शैतानी हस्तरेखा ही अस्तित्व में रह सकती है। उसके पीछे पश्चिमी विश्व सेना के सभी विशेषज्ञ शैतान कल्टीवेटर्स में बदल गए। प्राचीन शैतान रून शब्द उनके चारों ओर प्रकट हुए, ग्रैंड डेविल लॉर्ड की ओर बहते हुए, उनकी शक्ति को बढ़ाते हुए। इसके कारण ग्रैंड डेविल लॉर्ड के पास अनगिनत शैतानी शब्द उसके चारों ओर घूम रहे थे। इन भागे हुए शब्दों से ऐसा लगा जैसे वे दुनिया में हर चीज को दबाने में सक्षम थे, जिससे ग्रैंड डेविल लॉर्ड एक अजेय अस्तित्व बन गया। बीमिंग यूह्यूएन की कोमल और कोमल हथेली बाहर आ गई। उसकी हथेली के सामने जो आरेख प्रकट हुआ वह एक अविनाशी तारा आरेख था। ऐसा प्रतीत होता था कि उसकी हथेली के सामने स्तरित तारों वाली जगह का एक खिंचाव था, जिससे उसे शैतान हथेली के प्रहार से बचाव करने में मदद मिली। अनगिनत शैतान रून शब्द अविनाशी तारा आरेख में पटक दिए गए, जिससे तारों का स्थान टूट गया। तारों वाले अंतरिक्ष के भीतर से प्रकाश की एक किरण जो प्रकट हुई हर चीज को नष्ट कर सकती है, असीम अंतरिक्ष के माध्यम से शूटिंग कर रही है।